जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का The Study2.0 platform पर। दोस्तों, आज की ये वीडियो उत्तर प्रदेश परीक्षा के लिए एक रामबाण वीडियो रहने वाली है, जो मैं लेकर आया हूँ। एक ही वीडियो में पूरा उत्तर प्रदेश के जितने भी पूछे जाने वाले प्रश्न बन सकते हैं, सभी प्रश्न को लेकर आया हूँ। ये प्रश्न मैंने सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट लिए हैं, तो पूरा उत्तर प्रदेश जीके का एक ही वीडियो में जो आपको कहीं नहीं मिलने वाला दोस्तों, तो पूरा लेकर आया हूं एक ही वीडियो में। तो शुरू करते हैं आज का आगाज उत्तर प्रदेश का सम्पूर्ण अध्ययन। जो कोई भी भाई बहन चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वर्दी को पाने के लिए अंतिम ताकत लगा दीजिए। दोस्तों आइए अब शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने सभी दोस्तों का इस वीडियो को शेयर भी करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों उत्तर प्रदेश की जनगणना से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं सभी प्रश्नों पर पहले हम चर्चा करेंगे। तो उत्तर प्रदेश की जनगणना 2011 के अनुसार ये रहेगा, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश की जनगणना से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं और ये जनगणना 2011 के अनुसार जो है सभी प्रश्न रखे गए हैं। पहला देखिए पॉइंट, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है? तो कितनी है दोस्तों? ये है उन्नीस करोड़ अट्ठानबे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस। तो ये है उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या। अगर आपसे पूछे 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या देश की जनसंख्या का कितने प्रतिशत है, तो है सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत। दोस्तों याद रखेंगे। आइए बात करते हैं, अगर आपसे पूछे उत्तर प्रदेश की आबादी में पुरुषों एवं महिलाओं का प्रतिशत कितना है, तो पुरुषों और महिलाओं की आबादी में जो उनका प्रतिशत है, पुरुषों का जो प्रतिशत है वो बावन दशमलव टू नाइन प्रतिशत पुरुष हैं और जो सैंतालीस दशमलव सात एक प्रतिशत महिला हैं। तो ये फैक्ट आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, राज्य की कुल आबादी में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है, तो ये है Seven seven point seven zero प्रतिशत। नेक्स्ट, राज्य की कुल नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत आपसे पूछे तो यह है बाईस दशमलव तीन जीरो प्रतिशत। देखिए दोस्तों, ये एक सेलेक्टेड आपके लिए एक क्वेश्चन के तौर पर लाया हूँ, एकदम सेलेक्टेड हैं, काफ़ी ज़्यादा मेहनत करके ये वीडियो बनाई जा रही है। तो आपका भी फर्ज बनता है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों का शेयर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर मेरी मेहनत आपको पसंद आ रही है तो बस कुछ नहीं करना, आपको अपने मित्रों तक इस वीडियो को शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। देखिए दोस्तों, बात करते हैं, आगे चलते हैं। यहाँ पर अगला पॉइंट है कि जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में 10 लाख या उससे अधिक जनसंख्या वाले नगरों की संख्या कितनी है? तो ये है सात। ठीक है, याद रखेंगे कितनी संख्या है, सात संख्या है। देश की कुल शहरी आबादी में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो शहरी आबादी में जो उत्तर प्रदेश का जो स्थान है वो दूसरा स्थान है। ठीक है, शहरी आबादी जो है वो ग्यारह दशमलव सात नौ प्रतिशत है। और बात करें प्रथम पे जो है वो महाराष्ट्र है। नेक्स्ट पॉइंट है 2011 जनगणना के अनुसार सर्वाधिक व न्यूनतम ग्रामीण आबादी वाले जो जिले हैं, तो सर्वाधिक जो आबादी वाला जो जिला है वो इलाहाबाद है और न्यूनतम आबादी वाला जो जिला है वो गौतम बुद्ध नगर है। याद रखेंगे। आइए बात करते हैं नेक्स्ट। अगर आपसे पूछे एग्जाम में कि देश में क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है, तो उत्तर प्रदेश का जो स्थान है दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से देश में, तो वो है चौथा स्थान। याद रखेंगे, पहला राजस्थान है, दूसरा मध्य प्रदेश और तीसरा जो है वो महाराष्ट्र राज्य है। चौथे नंबर पर अपना उत्तर प्रदेश है। नेक्स्ट, सर्वाधिक जनसंख्या वाले पाँच जिले आप याद कर लेना। सर्वाधिक जनसंख्या वाले पाँच जिले आपको याद कर लेना है दोस्तों। पहला है प्रयागराज, सबसे ज़्यादा जनसंख्या यहीं पर है उत्तर प्रदेश में। और दूसरा जिला है मुरादाबाद, तीसरा जिला है गाजियाबाद, चौथा जिला है आजमगढ़ और पांचवा जिला है लखनऊ जिला। तो याद रखें ये पांच जिले आप याद रखेंगे। और न्यूनतम में आप भी याद रखेंगे, न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले जो है उसमें पहले स्थान पर जो आता है वो आता है महोबा, दूसरे स्थान पर आता है चित्रकूट, तीसरे स्थान पर हमीरपुर, चौथे स्थान पर श्रावस्ती और पांचवें स्थान पर आता है ललितपुर।
दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है कि 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाले जिलों का क्रम बताइए। तो क्रम याद कर लेंगे, हो सकता है आपसे पहला पूछे या दूसरा पूछे, ठीक है, तो याद रख लेंगे। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या, तो पहले स्थान पर प्रयागराज है, दूसरे स्थान पर जो है आजमगढ़ है और तीसरे स्थान पर जो है वो जौनपुर है। और प्रयागराज देखिए जनसंख्या में पहले स्थान पर भी है और ग्रामीण जनसंख्या में भी पहले स्थान पर है, तो याद रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक शहरी आबादी वाला जनपद कौन है? तो शहरी आबादी वाला जनपद है वो है गाजियाबाद, तो याद रखेंगे गाजियाबाद। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछे सबसे कम आबादी वाला जो है जिला कौन है? तो वो है श्रावस्ती। सबसे कम आबादी वाला जिला तो कौन सा है? वो है श्रावस्ती। नेक्स्ट है शहरी आबादी वाला, याद रखेंगे इसमें जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जो है पुरुष और महिला जनसंख्या वाला जिला, तो जो है 2011 की जनगणना के अनुसार जो सर्वाधिक पुरुष और महिला की जनसंख्या है जहाँ पर, वो है प्रयागराज। तो ये भी पॉइंट आपके लिए इम्पोर्टेंट बनता है, याद रखेंगे। आइए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, अगर आपसे पूछे कि उत्तर प्रदेश का सबसे कम ग्रामीण आबादी वाला जिला, तो सबसे कम ग्रामीण आबादी वाला जो जिला है वो गौतम बुद्ध नगर है। नेक्स्ट पॉइंट पूछे आपसे 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला जिला, तो सर्वाधिक मुस्लिम जो आबादी वाला जो जिला है वो है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सर्वाधिक मुस्लिम वाल, आबादी वाला जिला और सबसे कम जो है ग्रामीण आबादी वाला जिला वो है गौतम बुद्ध नगर। दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है कि जीरो से छः आयु वर्ग में सर्वाधिक आबादी वाला जिला कौन सा है, जिसमें से जीरो से छः आयु वर्ग के लोग हैं, तो वो जो है सर्वाधिक आबादी वाला जिला है प्रयागराज। तो प्रयागराज याद रखेंगे। आइए बात करते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर देखिए आपसे पूछे कि जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या कुल जनसंख्या का कितना है, तो कुल जनसंख्या का जो है वो है पंद्रह दशमलव चार एक प्रतिशत, ठीक, याद रखेंगे। और 2001 में जो ये प्रतिशत था वो उन्नीस प्रतिशत था, तो घटकर जो हो गया है पंद्रह दशमलव जो है चार एक प्रतिशत। नेक्स्ट पॉइंट है कि जीरो से छः आयु वर्ग की जनसंख्या में सर्वाधिक प्रतिशत अनुपात किस जिले का है, तो ये है दोस्तों बहराइच जिले का। प्रतिशत अनुपात पूछा है आपसे, क्या पूछा है? प्रतिशत अनुपात, तो ये है बहराइच, याद रखेंगे, ठीक है दोस्तों, तो बहराइच का है। और सबसे कम आपसे पूछे, ठीक है, सबसे सर्वाधिक प्रतिशत अनुपात किसका है? बहराइच का, और सबसे कम जो है वो कानपुर नगर का है।
नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक और सबसे कम शिशु लिंगानुपात वाले जिले। देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक और सबसे कम कौन शिशु लिंगानुपात वाला जिला? तो पहले स्थान पर जो है सर्वाधिक बलरामपुर है, जिसमें से 950, ठीक है, और बागपत है 941, तो याद रख 841 है, सॉरी 841 है बागपत। तो ये हैं जो है सब शिशु लिंगानुपात वाले जिले हैं। आगे देखिए दोस्तों, बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपसे पूछे कि जीरो से छः आयु वर्ग का लिंगानुपात कितना है, तो वो है 902। कितना है दोस्तों? 902 है। और यही 2001 में ये था 916। तो दोस्तों याद रखेंगे 14 अंकों की यहाँ पर कमी आई है। नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर प्रदेश का घन जो है जन घनत्व कितना है? तो उत्तर प्रदेश का यहाँ पर देखिए क्या पूछा है, जन घनत्व। तो ये जो उत्तर प्रदेश का जन घनत्व है ये आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति किलोमीटर इसका जन घनत्व है। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों याद रखेंगे, यहाँ पर जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक घनत्व वाले जिले अगर आपसे पूछे सर्वाधिक घनत्व वाले जिले, तो पहले स्थान पर आता है गाजियाबाद, दूसरे स्थान पर आता है वाराणसी, तीसरे स्थान पर लखनऊ, चौथे स्थान पर भदोही और पांचवें स्थान पर आता है कानपुर। दोस्तों याद रखेंगे क्या आता है, कानपुर आता है। आइए बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर प्रदेश के न्यूनतम जन घनत्व वाले जिलों का क्रम। तो न्यूनतम जन घनत्व वाला यहाँ पर जिला पूछा है, पहले स्थान पर आता है ललितपुर, दूसरे स्थान पर आता है सोनभद्र, तीसरे स्थान पर हमीरपुर, चौथे स्थान पर महोबा और पांचवें स्थान पर आता है चित्रकूट। तो ये जो है उत्तर प्रदेश के न्यूनतम जनघनत्व वाले जिले हैं। आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। जनगणना 2011 के अनुसार कुल साक्षरता आपसे पूछे तो कुल साक्षरता जो है सिक्स सेवन पॉइंट सेवन प्रतिशत है और जिसमें से पुरुष और स्त्रियों का कितना है आपसे पूछा है, जिसमें से पुरुष और स्त्रियों का जो प्रतिशत है, पुरुष का है सतहत्तर दशमलव तीन जीरो प्रतिशत और महिलाओं का वहीं पर है सत्तावन दशमलव दो जीरो परसेंट। यह है साक्षरता में पुरुष और महिलाओं का, और कुल जो पूछे वो सड़सठ दशमलव सात परसेंट है। अब आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की।
अगर नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछे कि सर्वाधिक साक्षरता वाले जिलों का क्रम बताइए, सर्वाधिक साक्षर, तो सबसे ज़्यादा साक्षर जो है वह है गौतम बुद्ध नगर में, उसके बाद कानपुर आता है, तीसरे नंबर पर आता है औरैया, चौथे नंबर पर आता है इटावा और पांचवें नंबर पर जो आता है वो गाजियाबाद आता है। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर प्रदेश का सबसे कम साक्षरता वाला जिला आपसे पूछे तो ये है श्रावस्ती। क्या है दोस्तों? श्रावस्ती है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट बनता है यहाँ से क्वेश्चन। तो कितना है? सत्तावन दशमलव एक छः प्रतिशत। नेक्स्ट पॉइंट, सर्वाधिक महिला साक्षर वाला जिला, जहां पर सबसे ज़्यादा महिला साक्षर हैं वो है कानपुर नगर। नेक्स्ट पॉइंट, प्रदेश में जो है महिला एवं पुरुष साक्षरता के बीच अंतर आपसे पूछे कि उत्तर प्रदेश में महिला और पुरुष साक्षरता के बीच जो अंतर है वो बीस दशमलव एक प्रतिशत का अंतर आता है। आइए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। दोस्तों यहाँ पर आपसे अगर पूछे सर्वाधिक व सबसे कम महिला पुरुष साक्षरता अंतर वाले जिले क्रमशः कौन हैं, तो जो सबसे कम महिला और पुरुष साक्षरता वाले जिलों में जो अंतर है, अंतर वाले जो जिले हैं उनमें क्रमशः आता है महाराजगंज और कानपुर नगर। ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात 2011 की जनगणना के अनुसार 912 है। किसके अनुसार? 2011 की जनगणना के अनुसार जो है उत्तर प्रदेश का जो लिंगानुपात बताया गया है 912 है, जो कि राष्ट्रीय लिंगानुपात की तुलना करें तो वो कितना है? वो है 900 कितना? 943 है, जो कि इससे जो है ये 31 कम है। कौन कम है? जो लिंगानुपात, लिंगानुपात जो है वो 912 है, तो ये जो है राष्ट्रीय लिंगानुपात से 31 कम है और राष्ट्रीय लिंगानुपात जो है वो 943 है। आइए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि बताइए उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले कौन से? सर्वाधिक लिंगानुपात पूछा है, याद रखना। क्या पूछा है? सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले। तो पहले स्थान पर आता है जौनपुर, ठीक है, इसमें 1024। दूसरे स्थान पर आता है आजमगढ़, जिसमें है 1019, और तीसरे स्थान पर आता है देवरिया, यह है 1017। नेक्स्ट पॉइंट, जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन है? न्यूनतम, न्यूनतम लिंगानुपात पूछा दोस्तों, याद रखना, 2011 की जनगणना के अनुसार, तो यह है गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध नगर 851। आगे बढ़े दोस्तों, यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है आपके लिए। नेक्स्ट पॉइंट पूछा गया है दोस्तों, याद रखेंगे, नेक्स्ट पॉइंट है 2001 और 2011 के दौरान प्रदेश की जो दशकीय वृद्धि दर कितनी रही है? तो ये रही है दोस्तों बीस दशमलव दो दो जीरो प्रतिशत। तो याद रखेंगे कितनी रही दोस्तों, बीस दशमलव दो दो जीरो प्रतिशत इसकी रही है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। आपसे पूछा गया है प्रदेश का सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला कौन सा? दशकीय वृद्धि वाला जिला पूछा है आपसे। तो दशकीय वृद्धि वाला जो जिला है वो पहले स्थान पर आता है, क्या दोस्तों आता है? वो गौतम बुद्ध नगर आता है। और न्यूनतम आपसे पूछे तो कानपुर नगर आता है। तो ये भी बात आपको याद रखनी है, ठीक है। न्यूनतम पूछे तो कानपुर नगर है। आइए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। प्रदेश के सर्वाधिक नगरीय प्रतिशत वाले जिले, नगरीय प्रतिशत वाले जिलों में पहले स्थान पर गाजियाबाद आता है, दूसरे स्थान पर लखनऊ आता है और तीसरे स्थान पर कानपुर नगर आता है। अब आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा है कि बताइए प्रदेश की कुल जनसंख्या में जो है अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या है कितने प्रतिशत है? तो कितनी है दोस्तों? वो है बीस दशमलव छः नौ प्रतिशत। तो कितनी है दोस्तों? बीस दशमलव छः नौ प्रतिशत। और देश में कुल अनुसूचित जो जाति हैं वो कितने हैं? वो है सोलह दशमलव छः परसेंट। तो प्रदेश में जो है इनकी जनसंख्या है बीस दशमलव छः नौ परसेंट और जो बात करें देश में कुल अनुसूचित जाति जो है वो है सोलह दशमलव छः परसेंट। अब आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। जनसंख्या की दृष्टि से देश में सर्वाधिक जो है अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला राज्य आपसे पूछे तो यह है उत्तर प्रदेश। तो सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला राज्य जो है वो क्या है? उत्तर प्रदेश। और ये जो है जो है प्रदेश में कुल जनसंख्या जो है ये बीस दशमलव छः नौ प्रतिशत है। अब दोस्तों आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि प्रदेश का सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाले जिले कौन है? अनुसूचित जाति, यहाँ पर क्या पूछा है? अनुसूचित जाति जनसंख्या वाले जिले। तो अनुसूचित जाति जनसंख्या वाले जो जिले हैं, पहला है सीतापुर, इलाहाबाद और हरदोई। ये हैं अनुसूचित जाति जनसंख्या वाले जिले। नेक्स्ट पॉइंट है प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति, यहाँ पर देखिए वहाँ पर जाति पूछा, यहाँ जनजाति। तो अनुसूचित जनजाति जनसंख्या तथा न्यूनतम अनुसूचित जनजाति संख्या वाले जिले। तो सर्वाधिक जो जनजाति है वो है अनुसूचित जनजाति, वो है सोनभद्र में, और न्यूनतम जो जनजाति है वो है बागपत में, याद रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है प्रदेश में अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत के आधार पर सर्वाधिक प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो ये जो जिला है कौशाम्बी जिला है। तो याद रखेंगे दोस्तों कौन सा जिला है? कौशाम्बी जिला है, जहां पर तीन चार दशमलव सात दो प्रतिशत, तो याद रखें चौंतीस दशमलव सात दो परसेंट वहाँ पर जो है अनुसूचित जाति जनसंख्या है। अब आइए दोस्तों बात करते हैं उत्तर प्रदेश अनुसूचित जनजातियों के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन किससे? अनुसूचित जनजातियों से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं उन पर चर्चा करते हैं। तो देखिए आपके लिए मैं सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं ताकि आपको कहीं ज़्यादा मेहनत न करनी पड़े, बस सेलेक्टेड क्वेश्चन पढ़ के जाना है। आपको वर्दी जो है वर्दी पानी है, बस इतना समझ लीजिए। अपने माता पिता का नाम रोशन करना है दोस्तों, आपकी वर्दी आपको ज़रूर चढ़ा कर आना है। तो देखिए दोस्तों बात करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। आपसे पूछा गया है, पहला पॉइंट ये है कि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का प्रतिशत 2011 की जनगणना के अनुसार कितना है? तो जो है वो है 6.6%। याद रखेंगे कितना है दोस्तों, 6.6% है। और यहाँ पर देखिए कुल जो है जीरो दशमलव फाइव सेवन परसेंट। नेक्स्ट पॉइंट है ये भारत की जनसंख्या में किसके, भारत की जनसंख्या में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या का प्रतिशत। तो भारत की जनसंख्या में जो अनुसूचित जनजातियों का प्रतिशत है यहाँ पर, तो वो है आठ दशमलव छः प्रतिशत। नेक्स्ट पॉइंट, प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाले जिले कौन से है? तो याद रखेंगे क्या पूछा है आपसे, अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाले जिले, अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाले जिले। तो पहला है सोनभद्र, दूसरा बलिया, देवरिया, कुशीनगर, ललितपुर। तो दो याद, याद रखेंगे आप, सोनभद्र और बलिया। आइए दोस्तों बात करते हैं अब आगे। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट पूछा है कि सबसे कम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाले जिले, तो सबसे कम में है बागपत पहले, कन्नौज, बदायूं, ये एटा और कासगंज। ये सबसे कम अनुसूचित जन जनजाति जनसंख्या वाले जिले हैं। नेक्स्ट पॉइंट है सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला का क्रम कौन सा है? तो सबसे सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाले जो जिले हैं वो सोनभद्र है, ललितपुर है और देवरिया है और बलिया और कुशीनगर। ये क्या है? सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाले जिले हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है, अगर आपसे पूछे कि न्यूनतम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाले जिले, देखिए न्यूनतम यहाँ पर पूछा है, यहाँ पर पूछा था क्या सर्वाधिक, तो सर्वाधिक में सोनभद्र, ललितपुर, देवरिया, और न्यूनतम में जो है जो है बढ़ते क्रम में पूछा है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर क्या है, बढ़ते क्रम में, तो बढ़ते क्रम में है, पहले पे है बागपत, कन्नौज, बदायूं, बुलंदशहर और मुजफ्फरनगर, तो याद रखेंगे। आइए अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों में लिंगानुपात कितना है, तो लिंगानुपात जो है वो कितना है आपसे पूछा है, तो नौ सौ इक्यावन। कितना दोस्तों, नौ सौ इक्यावन याद रखेंगे। आइए बात करते हैं नेक्स्ट, जनसंख्या की दृष्टि से राज्य की सबसे बड़ी जनजाति कौन है? उत्तर प्रदेश की जनजाति पूछा है कि जनसंख्या की दृष्टि से राज्य की जो सबसे बड़ी जनजाति है उत्तर प्रदेश में वो है थारू जनजाति, याद रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटी जनजाति, दोनों याद रखेंगे, सबसे बड़ी जनजाति है थारू और सबसे छोटी जनजाति है वो है बनरावत। क्या दोस्तों, बनरावत सबसे छोटी है जनजाति और सबसे बड़ी जनजाति है थारू। नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर प्रदेश में सूचीबद्ध अनुसूचित जनजातियों की संख्या कितनी है? तो सूचीबद्ध अनुसूचित जनजातियों की संख्या जो है वो है कितना, बारह जनसंख्या है दोस्तों। दो हज़ार तेईस से पूर्व थारू और बुक्सा थे, याद रखें इससे पहले। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। ठीक है, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, प्रदेश में थारू जनजाति निवास करती है कहाँ पर? तो जो प्रदेश में जो थारू जनजाति निवास करती है वो तराई क्षेत्र में निवास करती है। तराई क्षेत्र कहाँ? महाराजगंज, आप जान ले, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती, बहराइच और गोरखपुर खीरी, यहाँ पर लखीमपुर खीरी। तो यहाँ पर जो है तराई क्षेत्र में यहाँ पर जो है थारू जनजाति निवास करती है। नेक्स्ट पॉइंट है, थारू जो है अपने को किस वंश का मानते हैं? तो जो थारू हैं वो अपने को जो मानते हैं वो किरात वंशी मानते हैं। क्या दोस्तों? किरात वंशी। ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। लठ भरवा भोज दिया जाता है, कहाँ पर दिया जाता है? थारुओं में, थारू और जनजातियों में लठ भरवा जो भोज है वो दिया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, आपसे अगर पूछे कि थारुओं का प्रमुख त्यौहार क्या है, तो जो थारुओं का जो प्रमुख त्यौहार है दोस्तों वो है क्या है दोस्तों? बजहर, जिसे बैसाख जो है जेठ में मनाया जाता है, तो बजहर है, बजहर याद रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, दीपावली को शोक के रूप में मनाने वाली जनजाति कौन है? जो जो दीपावली को शोक के रूप में मनाती है वो जनजाति दोस्तों कौन है? वो है थारू जनजाति।
अब आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, आपसे अगर पूछे कि थारू जनजाति के बच्चों के लिए महाविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया है, ये भी इंपॉर्टेंट, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखें दोस्तों। थारू जनजाति के बच्चों के लिए जो महाविद्यालय स्थापित किया गया है वो लखीमपुर खीरी में किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछे, बुक्सा या भोक्सा जनजाति कहाँ निवास करती है? बुक्सा या भोक्सा जनजाति निवास करती है वो बिजनौर में मुख्यतः निवास करती है। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछे कि जो बुक्सा जनजाति का संबंध जो है किससे माना जाता है? वो माना जाता है पतवार राजपूत वंश से। किस वंश से? पतवार राजपूत वंश से। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछे, हिंदुओं की तरह वर्ण विभाजन पाया जाता है, किसमें पाया जाता है दोस्तों? ये बुक्सा जनजाति में पाया जाता है। हिंदुओं की तरह वर्ण विभाजन इसमें भी पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, बुक्सा हिंदू धर्म मानते हैं, इनकी सबसे बड़ी पूजा जो कौन है? तो ये है काशीपुर की चामुंडा। तो याद रखेंगे क्या है दोस्तों, जो काशीपुर की चामुंडा। आपसे क्या पूछा है, फिर से ध्यान से सुनना। बुक्सा हिंदू धर्म मानते हैं, इनकी सबसे बड़ी पूंज देवी कौन है? तो पूंज जो देवी है वो कौन सी है? काशीपुर की चामुंडा। अब आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपसे पूछें खरवार जनजाति के लोग का निवास क्षेत्र, आपसे पूछे कि खरवार जो जनजाति है इनके लोगों का जो निवास क्षेत्र है वो कौन सा है? तो मिर्जापुर, सोनभद्र, देवरिया, बलिया, चंदौली। तो आगे वाले जरूर याद रखेंगे, एक और दो, ठीक है, मिर्जापुर, सोनभद्र। नेक्स्ट पॉइंट, अगर आपसे पूछे खरवार किस धर्म को मानते हैं, तो खरवार जो जनजाति है वो हिंदू धर्म को मानती है। नेक्स्ट है, कर्मा लोक नृत्य का प्रचलित है कहाँ पर? कर्मा लोक नृत्य जो है वो कहाँ प्रचलित है? जो है खरवार जनजाति में। इसमें दोस्तों खरवार जनजाति में जो है वो कर्मा लोक नृत्य प्रचलित है। नेक्स्ट पॉइंट अगर आपसे पूछे कि वर्ष 2023 से, सॉरी वर्ष 2003 से पूर्व उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जातियां तो दो जातियां हैं। 2003 से पूर्व उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जा, जातियां जो हैं वो दो हैं, कौन सी? थारू और बुक्सा। कौन सी दोस्तों? थारू और बुक्सा, याद रखेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं, आइए नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। याद रखना दोस्तों, अगर आपसे पूछे, क्या दोस्तों, अगर आपसे पूछे कि मही जनजाति निवास कहाँ करती है? तो महीगीर जो जनजाति है, इंपॉर्टेंट है, ये बिजनौर जिले के जो नजीबाबाद क्षेत्र में स्थापित करती है, जो है रहती है, मतलब निवास करती है। ये बात आप याद रखेंगे। कौन जनजाति? महीगिरी, महीगिर जनजाति, बिजनौर जिले के नजीबाबाद में। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछे, जो महीगीर की अर्थव्यवस्था का मूल आधार क्या है? तो मछली पकड़ना। क्या है दोस्तों इनका आधार? ये मछली पकड़ते हैं, इनका मूल आधार, इनकी अर्थव्यवस्था का मूल आधार यही है, ये मछली पकड़ते हैं, ठीक है, मछली पकड़ना। नेक्स्ट पॉइंट अगर पूछे, महीगिर जनजाति के लोग किसके अनुयायी हैं? तो इस्लाम धर्म के अनुयायी हैं। किस धर्म के दोस्तों? इस्लाम धर्म के। नेक्स्ट पॉइंट अगर पूछे, सहरिया जनजाति प्रदेश में कहाँ मिलती है? सहरिया जनजाति के बारे में पूछा है, तो ये ललितपुर में मिल पाई जाती है सहरिया जनजाति, ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों। अब आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट। देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे, ठीक है, ये जनजातियां हैं कौन सी? परहिया, बैगा, पनिका, पंखा, अगरिया, पथरी, चेरो और भुइयां, भुनिया, ये जनजाति कहाँ निवास करती है? तो ये सारी जनजातियाँ जो हैं वो सोनभद्र में पाई जाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट अगर आपसे पूछे, उत्तर प्रदेश के किन जिलों में एक ही भी जनजाति नहीं पाई जाती, मतलब कौन सा ऐसा जिला है जहाँ पर कोई जनजाति नहीं पाई जाती? तो वो जो जिला है वो फैजाबाद और जालौन जिला है, यहाँ पर ऐसी कोई जनजाति नहीं पाई जाती। नेक्स्ट पॉइंट अगर आपसे पूछे, कर्मा लोक नृत्य किस जिले से संबंधित है? कर्मा जो कलम, कर्मा जो लोक नृत्य है दोस्तों, अगर आपसे पूछे किस जिले से संबंधित है, तो यह है सोनभद्र जिले से संबंधित है कर्मा जो है लोक नृत्य। नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश जो जनजाति का विकास निदेशालय किस मंत्रालय के जो है अंतर्गत कार्य करता है? तो यह है समाज कल्याण विभाग मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपसे पूछे कि बताइए उत्तर प्रदेश अनुसूचित जाति जनजाति शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना। तो ये लखनऊ में स्थित है। कहाँ पर दोस्तों? लखनऊ में स्थित है। तो ये जनजातियों के बारे में मैंने आपके सामने डिस्कस किया। अब दोस्तों बात करेंगे उत्तर प्रदेश में स्थित प्रमुख संस्थान एवं संगठन। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सभी याद करेंगे और आएगा तो यहीं से आपको पूछने वाला है, ठीक है। मैंने आपके लिए सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट पॉइंट रखे हैं, ठीक है, ताकि आपको ज़्यादा पढ़ना ना पड़े, आप वही पढ़ के जाइए जो आपकी परीक्षा में फंसने की संभावना है। तो वही सारे प्रश्न मैं आपके लिए लाया हूँ दोस्तों। आपको वीडियो पसंद आएगी, मेरा वादा है ज़रूर पसंद आएगी। बस आप पूरा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। परीक्षा से पहले ये वीडियो आपको दो बार देखनी है, तो आप दो बार देख लेंगे तो आपका कोई भी डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक, याद रखेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं पहले पॉइंट की। इससे अगर आपसे पूछे दोस्तों यहाँ पर Indian sugar cane research institute ये कहाँ पर है, तो ये दोस्तों लखनऊ में है। Next point, central drugs research institute ये लखनऊ में है। Next point, Indian institute of sugar technology कहाँ पर है, तो ये है कानपुर में। तो याद रखें शुगर टेक्नोलॉजी यहाँ पर पूछा है, और सेंट्रल ड्रग्स रिसर्च जो है वहाँ पर शुगर केन रिसर्च पूछा है, ठीक है, वो लखनऊ में है। और सेंट्रल ड्रग्स रिसर्च इंस्टीट्यूट ये भी लखनऊ में है, लेकिन Indian institute of sugar technology ये है कानपुर में। नेक्स्ट पॉइंट अगर आपसे पूछे पशु जैविक औषधि संस्थान कहाँ पर है, तो ये है लखनऊ में। Next point, Indian pulses research institute कहाँ पर है, तो ये है दोस्तों कानपुर में है। नेक्स्ट पॉइंट है आपसे पूछे क्लाथ मतलब कपड़ा रिसर्च इंस्टीट्यूट, तो कपड़ा जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो है गाजियाबाद में। कहाँ पर दोस्तों? गाजियाबाद में, याद रखेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपसे पूछें कि सेंट्रल टेक्सटाइल इंस्टीट्यूट कहाँ है, तो सेंट्रल जो टेक्सटाइल इंस्टीट्यूट है वो है कानपुर में। नेक्स्ट है केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान, क्या पूछा दोस्तों? केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान, तो यह है मथुरा में। नेक्स्ट पॉइंट है सेंट्रल जो है पोटैटो रिसर्च सेंटर, यहाँ पर क्या पूछा है दोस्तों? पोटैटो रिसर्च सेंटर ये है मेरठ में। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछे कि सेंट्रल मैंगो रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, तो ये है लखनऊ में। मैंगो रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है दोस्तों? ये है लखनऊ में। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछे कि खाद्य अनुसंधान एवं वानिकीकरण प्रयोगशाला कहाँ पर है, तो यह है गाजियाबाद में। नेक्स्ट पॉइंट, भारतीय जो है कालीन प्रौद्योगिकी संस्थान क्या है, तो भारतीय जो है कालीन प्रौद्योगिकी संस्थान जो है कालीन, यह है भदोही। भदोही जो है वो कालीन के लिए विख्यात है, जैसे कि अलीगढ़ का ताला विख्यात है, इसीलिए इसी तरह जो है कालीन जो है वो भदोही में विख्यात है। तो भदोही की कालीन जो है प्रसिद्ध है। आइए बात करते हैं यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है, अगर आपसे पूछे कि राजीव गांधी पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, तो ये कहाँ पर है दोस्तों? ये है अमेठी में। कहाँ पर दोस्तों? अमेठी में। नेक्स्ट पॉइंट है national institute of fashion technology, ये कहाँ पर है? ये है रायबरेली में। Next point Indian veterinary research institute, ये है बरेली में।
तो याद रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है, सेंट्रल एविएशन रिसर्च इंस्टीट्यूट मतलब पक्षी रिसर्च इंस्टीट्यूट, तो आपको पता है इज्जत नगर में है। तो ये सेंट्रल एविएशन पक्षी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो इज्जत नगर में है, याद रखना। देखिए यहाँ पर क्या पूछा है, नेक्स्ट पॉइंट पूछा है आपसे कि national research centre for meat, क्या पूछा है, सेंटर फॉर मीट, यह है इज्जत नगर। नेक्स्ट पॉइंट अगर आपसे पूछे इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी कहाँ पर है, तो ये है दोस्तों रायबरेली में। नेक्स्ट पॉइंट पूछे कि सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट कहाँ पे, लेप्रोसी इंस्टीट्यूट, तो लेप्रोसी इंस्टीट्यूट जो है वो आगरा में है और आगरा में ही ताजमहल है, याद रखेंगे। नेक्स्ट है नेशनल पैरासूट ट्रेनिंग कॉलेज कहाँ पर है, देखिए यहाँ पर नेशनल पैरासूट ट्रेनिंग कॉलेज पूछा है तो आगरा में है और आगरा में ही लेप्रोसी इंस्टीट्यूट भी है। नेक्स्ट पॉइंट है B V Giri national labour institute कहाँ पे है, तो B V Giri national labour institute यह है नोएडा में। नेक्स्ट पॉइंट है Indian institute of vegetable research, Indian institute of vegetable research जो है वो है कहाँ पर, वाराणसी में। दोस्तों अब आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पर अगर आपसे परीक्षा में पूछे कि बताइए कि central grassland, grassland and fodder research institute कहाँ पर है, तो फाडर रिसर्च इंस्टीट्यूट यह है झांसी में। नेक्स्ट है, ठीक है, ऊतक संवर्धन प्रयोगशाला, तो ऊतक जो प्रयोग जो है संवर्धन प्रयोगशाला है यह है लखनऊ में। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछें कि स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी यह कहाँ पर है, तो paper technology, school of paper technology यह है सहारनपुर में। अगर आपसे पूछें नेक्स्ट पॉइंट कि केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान कहाँ पे है, तो केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान यह है लखनऊ में। नेक्स्ट पॉइंट है कि केंद्रीय ग्लास एवं जो है सिरेमिक अनुसंधान संस्थान कहाँ है, यह है खुर्जा में। कहाँ पर, खुर्जा स्थान पर है। अब दोस्तों आइए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर अगर आपसे पूछे कि बताइए उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ पर है, कृषि अनुसंधान परिषद यहाँ पर पूछा है, तो ये जो कृषि अनुसंधान अनुसंधान परिषद है ये दोस्तों है लखनऊ में। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या पूछा गया है आपसे, आपसे पूछा गया है कि national botanical research institute, national botanical research institute ये भी है लखनऊ में। नेक्स्ट पॉइंट पूछे कि central institute for research on cattle ये है मेरठ में।
नेक्स्ट पॉइंट जो है इंडस्ट्रियल जो है टॉक्सिकोलॉजी रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? तो यह है लखनऊ में। नेक्स्ट पॉइंट पूछे कि Indian research of handloom technology कहाँ पर है? तो हैंडलूम टेक्नोलॉजी यह है वाराणसी में। अब आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपसे पूछे कि national bureau of fish genetics resources कहाँ पर है, तो national bureau of fish genetic resources जो है वो है लखनऊ में। नेक्स्ट पॉइंट है कि नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ जो है थर्मोलॉजी कहाँ पर है, तो यह सीतापुर में। नेक्स्ट पॉइंट है कि national bio fertiliser development centre, तो यह है गाजियाबाद में। तो ये भी पॉइंट आप याद रखेंगे। अगर नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछे कि national centre for agro forestry कहाँ पर है, तो यह है झांसी में। नेक्स्ट पॉइंट कि इंडियन ग्रेन स्टोरेज इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, तो यह है दोस्तों हापुड़ में। कहाँ पर दोस्तों? हापुड़ में है। Next point national academy of जो है national academy of statistical and administration, क्या दोस्तों पूछा है? National academy of statistical and administration ये कहाँ पर है, तो ये है नोएडा में। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, और आपसे ये पूछा है कि राजकीय फल संरक्षण एवं डिब्बाबंदी संस्थान कहाँ पर है, तो राष्ट्रीय फल संरक्षण पूछे या डिब्बाबंदी संस्थान पूछे, यह है लखनऊ में। नेक्स्ट पॉइंट है राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ पर है, इंपॉर्टेंट है, यह भी लखनऊ में है। डॉक्टर अंबेडकर पर्यावरण म्यूजियम कहाँ पर है, तो यह भी लखनऊ में है। अगर आपसे पूछे पान अनुसंधान एवं परीक्षण केंद्र कहाँ पर है, तो महोबा में है। ठीक है, उत्तर प्रदेश गन्ना शोध परिषद कहाँ पर है, तो यह है शाहजहांपुर में। कहाँ पर दोस्तों? शाहजहांपुर में है उत्तर प्रदेश गन्ना शोध संस्थान। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों यहाँ पर अगर पूछा गया कि बताइए doctor Ambedkar technology for handicraft कहाँ पर है, तो यह है हैंडीक्राफ्ट, यह है कानपुर में। कहाँ पर है दोस्तों? कानपुर में। और अगर आपसे पूछे राजकीय चर्म संस्थान कहाँ पर है, तो राजकीय चर्म संस्थान जो है वो है कानपुर में। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपको पूछे आपसे कि fragrance and flavour development centre कहाँ पर है, तो ये जो है ये कन्नौज में है। कहाँ पर दोस्तों? कन्नौज में है। नेक्स्ट पॉइंट, कांच उद्योग विकास केंद्र कहाँ पर है, तो कांच के लिए कौन सा प्रसिद्ध है जिला? गाजियाबाद और फिरोजाबाद। ठीक है, फिरोजाबाद, यहाँ पर चूड़ियाँ बहुत पसंद है। ठीक, फिरोजाबाद की चूड़ियाँ। तो कांच उद्योग जो विकास केंद्र है कहाँ पर है? फिरोजाबाद में। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछे Buddha international circuit formula one, तो ये कहाँ है? ग्रेटर नोएडा में।
नेक्स्ट पॉइंट है लेदर टेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर है? तो ये है कहाँ पर दोस्तों बताइए? ये है मथुरा में, वो सॉरी मथुरा नहीं है, वो है वंथरा। वंथरा कहाँ पे? उन्नाव में। यहाँ पर जो दोस्तों कहाँ क्या है, लेदर टेक्नोलॉजी पार्क है, ठीक है। वंथरा जो है उन्नाव में है, यहीं पर है। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश राजनीतिक प्रशासनिक संरचना के बारे में, ठीक है। अभी मैंने बाद में इसके डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए दोस्तों आपसे पूछा गया है पहला पॉइंट कि उत्तर प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश जो है कब पड़ा, तो 24 जनवरी 1950 से, इसीलिए 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस मनाया जाता है, सभी को पता होगा। और अगर आपसे पूछे कि प्रदेश की राजधानी लखनऊ जो है ये 1935 से पूर्णतः बनी है और 2021 से आंशिक रूप में थी, लेकिन 1935 से लखनऊ पूर्णतः राजधानी बनी। उत्तर प्रदेश राज्य का पुनर्गठन आपसे पूछें, ठीक है, ये 1 नवंबर 1956 को किया गया और उत्तर प्रदेश का विभाजन जो है वो 9 नवंबर 2002 को किया गया है, ठीक, याद रखेंगे। 13 जो पहाड़ी जिलों को काटकर जो है उत्तर प्रदेश का विभाजन किया गया है 9 नवंबर 2002 को, और इससे जो है उत्तराखंड अलग होता है। तो उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग 9 नवंबर सन 2000 को कर दिया जाता है, 13 पहाड़ी जिलों को काटकर। अब दोस्तों अब आइए बात करते हैं नेक्स्ट, आगे बात करते हैं यहाँ पर। देखिए दोस्तों अगर आपसे पूछे कि राजकीय भाषा क्या है उत्तर प्रदेश की, तो ये दोस्तों राजकीय भाषा जो है वो है हिंदी, ठीक है, 1947 से प्रचलित है। और उर्दू जो है दूसरी जो है राजकीय भाषा है जो उन्नीस सौ नवासी से प्रचलित है। नेक्स्ट पॉइंट अगर आप पूछें तो याद रखना है यहाँ पर दो पॉइंट है कि राजकीय भाषा कौन-कौन सी है, तो हिंदी और उर्दू है, पहले हिंदी दूसरी उर्दू। अगर आपसे पूछे राजकीय पक्षी, वो पक्षी कौन है, वो है सारस। और राजकीय पशु पूछे तो वो है बारह सिंगा। अगर आपसे पूछे उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है तो अशोक है। अगर पूछे राजकीय पुष्प क्या है तो पलाश, जिसे टेंसू भी बोलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए अगर आपसे पूछे कि राजकीय खेल क्या है उत्तर प्रदेश का, तो हॉकी है। क्या है दोस्तों? हॉकी राजकीय खेल है उत्तर प्रदेश का। अब आइए दोस्तों यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया आपसे। अगर आपसे पूछे कि प्रदेश का राजकीय चिन्ह क्या है, उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह, तो एक वृत्त में दो मछली और एक तीर धनुष, ठीक है, स्वीकृत किया गया है। और दोस्तों ये 1938 में स्वीकृत किया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं प्रदेश के विधानमंडल का स्वरूप कैसा है, तो उत्तर प्रदेश के विधानमंडल का जो स्वरूप है वो द्विसदनात्मक स्वरूप है। यहाँ पर बात करते हैं उत्तर प्रदेश की विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी है, तो यहाँ पर दोस्तों विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या 403 है और प्लस एक, ठीक है, यहाँ पर रख, याद रखना।
नेक्स्ट पॉइंट है कि उत्तर प्रदेश में यहाँ पर तीन सौ चार सौ तीन याद रखना, यही आपको ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में विधान परिषद सदस्यों की संख्या कितनी है? विधान परिषद पूछा है तो सौ संख्या है, कितनी है दोस्तों? सौ। विधान परिषद की कितनी संख्या है? सौ। और लोकसभा की संख्या कितनी है? अस्सी है उत्तर प्रदेश में। और राज्यसभा की जो संख्या है वो इकतीस है। सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में ही हो संख्या, चाहे रोज रोज लोकसभा की हो या राज्यसभा की हो, विधान परिषद की हो, ठीक है, या विधानसभा की हो, तो सबसे ज़्यादा जो है वो उत्तर प्रदेश में ही संख्या है। अब दोस्तों अब आइए बात करते हैं यहाँ पर, अगर आपसे पूछें कि उत्तर प्रदेश में विधान परिषद का गठन कब किया गया है, तो दोस्तों विधान परिषद का जो गठन किया गया है वो 1921 में किया गया है, उत्तर प्रदेश के विधान परिषद का गठन। और राज्य विधान सभा का गठन ये उन्नीस सौ सैंतीस को किया गया है। और राज्य में अब तक राष्ट्रपति शासन आपसे पूछे कितनी बार लगा है, तो उत्तर प्रदेश जो है राज्य में अब तक जो राष्ट्रपति शासन लग चुका है वो दस बार लग चुका है। कितनी बार दोस्तों? दस बार लग चुका है, याद रखना, कितनी बार? दस बार। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे उत्तर प्रदेश राज्य के? आपसे पूछे पहले मुख्यमंत्री कौन बने हैं, तो गोविंद बल्लभ पंत को बनाया गया है, ठीक है। ये जो मुख्यमंत्री थे एक अप्रैल जो है उन्नीस सौ छियालीस से चौवन तक रहे। और नेक्स्ट पॉइंट है कि राज्य की प्रथम राज्यपाल कौन थी उत्तर प्रदेश की, तो ये थी जो थी राज्यपाल, ये थी श्रीमती सरोजिनी नायडू, उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल थी। नेक्स्ट पॉइंट है, अगर आपसे पूछें राज्य की द्वितीय महिला मुख्यमंत्री कौन थी, इस राज्य की द्वितीय महिला मुख्यमंत्री मतलब दूसरे नंबर की, तो थी जो है कौन थी? सुश्री मायावती। चार बार उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनती है सुश्री मायावती, याद रखना। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछें, प्रथम विधानसभा परिषद की जो है सभापति कौन थे पहले, तो वो थे श्री चंद्रभाल। श्री चंद्रभाल प्रथम विधानसभा परिषद सभापति थे। उत्तर प्रदेश में जिले पूछे तो पचहत्तर जिले हैं, अगर आपसे मंडल पूछे तो अट्ठारह मंडल हैं। तो उत्तर प्रदेश में जिले पचहत्तर हैं, मंडल अट्ठारह हैं। अब दोस्तों अब बात करते हैं, यहाँ पर आइए देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई, तो ये जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना की गई है ये की गई है सत्रह मार्च अठारह सौ छाछठ को। सत्रह मार्च अठारह सौ छाछठ को उत्तर प्रदेश वो इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना की जाती है। और उत्तर प्रदेश लोकायुक्त एवं उप लोकायुक्त अधिनियम के तहत जो है उन्नीस सौ पचहत्तर के तहत प्रथम लोकायुक्त जो का गठन किया जाता है न्याय विश्वम्भर दयाल, ठीक है, किसका, जो न्यायमूर्ति विश्वम्भर दयाल का गठन किया जाता है सबसे पहले, याद रखें। नेक्स्ट पॉइंट है कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त कौन है, तो न्यायमूर्ति संजय मिश्रा।
अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर आपसे पूछा कि पंचायत चुनाव जो है लड़ने हो तो निर्धारित आयु क्या है? तो पंचायत का जो चुनाव लड़ने के लिए निर्धारित आयु है कितनी है? 21 वर्ष। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, राज्य के पंचायती राज्य संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित जो सीटें हैं वो एक बटा तीन सीटें हैं। कितनी सीटें? एक बटा तीन। अब दोस्तों आइए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर क्या पूछा गया है देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे कि बताइए नगर निगम अध्यक्ष मेजर का निर्वाचन किस कैसे होता है, तो नगर की जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से इसका जो है निर्वाचन किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर आपसे पूछे कि बताइए उत्तर प्रदेश में महिला मुख्यमंत्री की संख्या कितनी है, तो दो है। अभी तक दो महिला मुख्यमंत्रियों की संख्या है। एक याद रखें मायावती तो है ही हैं, ठीक है, और दूसरी जो है कौन है ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन है, तो उत्तर प्रदेश विधानसभा के जो पहले अध्यक्ष बने हैं वो पुरुषोत्तम दास टंडन बनाए गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछें कि राज्य मानवाधिकार का गठन कब किया गया है, तो इसका गठन 7 अक्टूबर सन 2002 को किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, राज्य सूचना आयोग का गठन ये 14 सितंबर सन 2005 को राज्य सूचना आयोग का गठन किया जाता है। अब दोस्तों आइए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर आपसे दोस्तों अगर आपसे पूछे कि बताइए राज्य प्रशासन का शीर्षस्थ अधिकारी या राज्य प्रशासन की धुरी कौन होते हैं, तो मुख्य सचिव होते हैं। कौन होते हैं? मुख्य सचिव होते हैं, ठीक है। अब दोस्तों अब आइए जो मैंने मंडल पूछे हैं आपसे, ठीक है, जो यहाँ पर देखिए मुख्यालय, मुख्यालय के बारे में चर्चा करते हैं, ठीक है। जो जिनके मुख्य मुख्यालय हैं भिन्न भिन्न उन्हीं पर चर्चा करेंगे, जो भी परीक्षा में पूछे, और सभी के जो मुख्यालय हैं उन्हीं के नाम पर हैं, लेकिन जो भिन्न हैं उनके मुख्यालय उन पर हम चर्चा करेंगे। जो भी ज़िले हैं, ठीक, जिन भी ज़िलों के भिन्न मुख्यालय मतलब अलग से मुख्यालय हैं, उनका नाम अलग है, उन पर हम चर्चा करेंगे। देखिए दोस्तों इन पर इम्पोर्टेंट है, अगर आपसे पूछे तो आप थोड़ा सा ध्यान रखना मुख्यालय के बारे में, ठीक है। क्या दोस्तों मुख्यालय के बारे में, अमेठी का मुख्यालय यह गौरीगंज, कौशाम्बी का यह मझनपुर, कुशीनगर का पडरौना है, सोनभद्र का वो रॉबर्टगंज। अगर आपसे जालौन का मुख्यालय पूछे तो उरई है, और संभल का वो है पंवासा, और संत कबीर नगर का जो है खलीलाबाद, गौतम बुद्ध का नगर का है नोएडा, अंबेडकर नगर का मुख्यालय अकबरपुर, सिद्धार्थनगर का नौगढ़, और फर्रुखाबाद का फतेहगढ़, कानपुर देहात का जो है वो अकबरपुर माती। ये मुख्यालय आप थोड़ा सा याद रखेंगे, ये भिन्न भिन्न मुख्यालय हैं, इनके भिन्न मतलब अलग से मुख्यालय हैं, तो इनको ज़रूर याद रखेंगे। अब दोस्तों आइए बात करते हैं उत्तर प्रदेश में नगर निगमों की संख्या। तो उत्तर प्रदेश में जो नगर निगम है उनकी संख्या आपसे पूछें तो सत्रह है, ठीक है। सत्रहवां है कौन सा है? वो है शाहजहाँपुर, सत्रहवां है, सत्रह है, ठीक है। और अगर आपसे पूछे सोलहवां कौन है? मथुरा है। और पंद्रहवां जो है वो अयोध्या है, ठीक है, याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2017 में निर्वाचित महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो ये सी जो है सैंतालीस। कितनी थी? सैंतालीस, ठीक है, जिसमें बीजेपी जो है वो छत्तीस थे और एमएलए थे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है कि बताइए उत्तर प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन कब किया गया है? तो उत्तर प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का जो गठन किया गया है वो 9 मार्च उन्नीस सौ तिरानबे को गठन किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर देखिए आप, उत्तर प्रदेश व उत्तराखंड दोनों राज्यों के जो सीएम पद को सुशोभित करने वाले जो नेता थे वो कौन थे? वो थे नारायण दत्त तिवारी। तो नारायण दत्त तिवारी थे। आइए दोस्तों अब हम आगे बात करते हैं यहाँ पर, और आपसे पूछा है कि बताइए कि उत्तर प्रदेश के सबसे कम विधानसभा सीटों वाले जिला कौन सा है? तो वो है सबसे कम विधानसभा। यहाँ पर देखिए सबसे बंद, कम विधानसभा वाले जो सीटें हैं चित्रकूट है, महोबा है, श्रावस्ती, सभी में दो दो सीटें हैं विधानसभा की। यहाँ पर देखिए एनसीआर, एनसीआर समझते हैं ना, दिल्ली से सटे हुए। एनसीआर में शामिल उत्तर प्रदेश की जिलों की संख्या कितनी है? तो वो आठ जिले हैं। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से हो सकता है क्वेश्चन जरूर बने। तो एनसीआर में शामिल उत्तर प्रदेश के जो जिलों की संख्या है वो है आठ जिले। कितने जिले दोस्तों? आठ जिले। कौन कौन से? मेरठ है, गाजियाबाद है, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत, मुजफ्फरनगर और शामली। ये आठ जिले हैं एनसीआर से लगे हुए। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश मृदा कृषि एवं पशुपालन के बारे में, ठीक है। यहाँ पर बात करते हैं किसके बारे में? उत्तर प्रदेश से जो भी मृदा कृषि और पशुपालन के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपसे पूछे उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जो है मात्रा में पाई जाने वाली जो मृदा है, सबसे ज़्यादा कौन सी मृदा पाई जाती है, ऐसा है तो वो है जलोढ़ मृदा। कौन सी दोस्तों? जलोढ़ मृदा सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में पाई जाने वाली मृदा है। दोस्तों यहाँ पर देखिए अगर आपसे पूछे प्रदेश में कुल कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र कितना है तो बीस, और प्रदेश में कुल कृषि जलवायु क्षेत्र कितना है तो वो है नौ, और प्रदेश में कुल मृदा समूह क्षेत्र कितने हैं? आठ। तो याद रखेंगे कितने? बीस, नौ, आठ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर आपसे पूछे कि बताइए उत्तर प्रदेश अधिकतम जोत सीमा आरोपण अधिनियम या सीलिंग कानून लागू कब हुआ, ठीक है, तो ये हुआ 1960 में।
नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश में शुष्क कृषि क्षेत्र, तो यह है बुंदेलखंड। नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश में कुल बोए गए क्षेत्रफल पर नलकूपों के बाद सिंचाई का स्रोत कितना है, कैसे है, तो नहरों से। मतलब उत्तर प्रदेश में बोए गए जो क्षेत्रफल पर नलकूपों के बाद जो सिंचाई का स्रोत है वो है नहर, नलकूप के बाद नहर। तो सबसे ज़्यादा किससे होता है, नलकूप से, उसके बाद नहरों से। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, अगर आपसे पूछे कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्र पर बोई जाने वाली फसल, सबसे ज़्यादा फसल कौन सी बोई जाती है, तो गेहूं है। नेक्स्ट पॉइंट है राज्य की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नकदी फसल आपसे पूछे तो है गन्ना। गन्ना सर्वाधिक नकदी फसल है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, अगर आपसे पूछें कि गोकुल पुरस्कार योजना ये किससे संबंधित है, तो ये दूध उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट है अमरूद के लिए प्रयोग और प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है, तो प्रयोग जो कहाँ पर है, प्रयागराज में। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, किसान मित्र योजना की शुरुआत ये 18 जून 2001 से होती है। नेक्स्ट पॉइंट है उत्तर प्रदेश खाद्यान्न गेहूं गन्ना, यहाँ पर देखिए गेहूं गन्ना आम दुग्ध मेथा, ठीक है, और उत्पादन में कौन है अग्रणी, तो ये उत्तर प्रदेश जो है प्रथम स्थान पर है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश का खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति कब लागू हुई, तो सन 2012 में। अब दोस्तों आइए बात करते हैं यहाँ पर, अगर आपसे पूछे कि बताइए प्रदेश में फल संरक्षण एवं डिब्बाबंदी संस्थान कहाँ पर है, तो ये कहाँ पर है दोस्तों, ये है लखनऊ में। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है सफ़ेदा, केरला, सरदार, ललित मूर्खा, ये क्या हैं, ये हैं एक अमरूद की प्रजातियाँ। सफ़ेदा, केरला, सरदार, ठीक है, ललित खुर्जा, ये किसकी प्रजातियाँ हैं, ये अमरूद की प्रजातियाँ हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपसे अगर पूछे कि बताइए कि केला की प्रजाति कौन-कौन सी हैं, तो ये हैं मालभोग, चीनी चंपा, अल्फान, ठीक है, और अंधेश्वर, दूध सागर, ये केला की प्रजाति हैं। यहाँ पर देखिए तो fragrance and flavour development centre कहाँ पर है, तो है कन्नौज में। कहाँ पर दोस्तों, कन्नौज में, कन्नौज में है। और यहाँ पर जो मेंथा ऑयल की शुद्धता होती है। यहाँ पर देखिए आपसे पूछे पशु जैविक औषधि संस्थान कहाँ पर है, तो यह है लखनऊ में। यहाँ पशु का जो है टीकाकरण का निर्माण किया जाता है, पशुओं के टीकों का निर्माण तो यहीं पर होता है, पशु जैविक औषधि संस्थान लखनऊ में। अब आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपसे पूछे यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि उत्तर प्रदेश की उत्तर प्रदेश की कृषि उत्पादकता सर्वाधिक कहाँ पर है? तो पश्चिमी क्षेत्र में है उत्तर प्रदेश की। नेक्स्ट पॉइंट है उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषि जो है वो है जीरो एक हेक्टेयर से कम भूमि वालों क्षेत्र में क्या होती है? सीमांत कृषि होती है। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान ये कहाँ पर है? तो ये है प्रयागराज में। नेक्स्ट पॉइंट है उत्तर प्रदेश गौ सेवा आयोग का गठन 1999 में किया गया। उत्तर प्रदेश राज्य दुग्ध परिषद का गठन 1976 में किया गया। यहाँ पर देखिए पूछा गया है कि जलीय जलीय अपरदन से प्रभावित उत्तर प्रदेश का क्षेत्र कौन सा है? तो है तराई का जो क्षेत्र है वो जो है प्रभावित है। किससे? जलीय अपरदन से। अब आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश के जोत धारकों को उनकी जोतों की जो है जानकारी देने के उद्देश्य से किसान बही योजना का गठन कब किया गया है? तो उन्नीस सौ बानवे। नेक्स्ट पॉइंट है, राज्य में संतरे की पैदावार वाला जिला कौन सा है? तो संतरे के लिए जो जाना जाता है सबसे ज़्यादा संतरा कहाँ पर होता है? वो होता है सहारनपुर। ठीक है, तो यहाँ पर लीची भी प्रसिद्ध है। नेक्स्ट पॉइंट है, किसानों को कृषि ऋण हेतु किसान क्रेडिट कार्ड योजना का प्रारंभ कब किया गया है? तो ये किया गया उन्नीस सौ निन्यानवे से 2000 के बीच में, मतलब इसका जो है गठन किया गया है। दोस्तों याद रखेंगे। आइए अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर आपसे देखिए क्या पूछा है, किसके बारे में पूछा है? उत्तर प्रदेश परिवहन, अर्थव्यवस्था, उद्योग और प्रमुख योजनाओं के बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। आइए दोस्तों एक एक करके चर्चा करते हैं, थोड़ा ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपसे पूछा गया है उत्तर प्रदेश राजमार्ग प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? तो उत्तर प्रदेश राजमार्ग प्राधिकरण की स्थापना जो होती है वो 2004 में की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रदेश का सबसे लंबा, क्या दोस्तों पूछा गया, प्रदेश का सबसे लंबा जो राजमार्ग है वो एन एच टू है। ठीक, कौन सा? एन एच टू, जिसे ग्रैंड ट्रंक रोड कहते हैं और शेरशाह सूरी ने इसका नाम रखा था, तो याद रखेंगे। ठीक है, और प्रदेश से गुजरने वाला सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग है। नेक्स्ट है देश में कुल सड़क जो है सांजल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का स्थान कौन है? तो उत्तर प्रदेश का जो है वो है दूसरा स्थान और पहला स्थान पर है महाराष्ट्र। तो देश में कुल सड़क जो है जो है सबसे ज़्यादा वो उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर, महाराष्ट्र जो है पहले स्थान पर है। अब आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर अगर आपसे पूछे कि बताइए कि उत्तर प्रदेश राज्य का प्रथम एक्सप्रेसवे कौन सा था, तो वो था ग्रेटर नोएडा और व नोएडा के बीच। किसके बीच? ग्रेटर नोएडा और नोएडा के बीच।
नेक्स्ट पॉइंट है, राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण द्वारा निर्मित उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम कॉरिडोर एक दूसरे को कहाँ काटते हैं? तो ये काटते हैं झांसी में। कहाँ पर काटते हैं? झांसी में काटते हैं। आइए यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपसे पूछे कि यमुना एक्सप्रेसवे, यमुना एक्सप्रेसवे मतलब ग्रेटर नोएडा से आगरा के बीच होता है जो है यमुना कौन सा यमुना एक्सप्रेसवे, जिसकी जो कुल लंबाई है वो एक सौ पैंसठ पॉइंट पाँच किलोमीटर। कितने जिलों से गुजरता है? तो ये चार जिलों से गुजरता है यमुना एक्सप्रेसवे। एक गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, मथुरा और आगरा, इन चार जो हैं जिलों से जो यमुना एक्सप्रेसवे गुजरता है। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट पूछा गया है लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे। कौन सा? लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे। इसकी जो कुल लंबाई है 302 किलोमीटर। ये देश का प्रथम ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे है और कितने जिलों से गुजरता है? तो ये जो है 10 जिलों से जो है लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे गुजरता है। आइए दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपसे पूछे लखनऊ से बलिया तक पूर्वांचल एक्सप्रेसवे में की लंबाई कितनी है? लखनऊ से, यहाँ पर देखिए लखनऊ से बलिया तक जो पूर्वांचल एक्सप्रेस, किसके बारे में? पूर्वांचल एक्सप्रेस की लंबाई कितनी है? तो 348.1 किलोमीटर और ये भी 10 जिलों से गुजरता है। नेक्स्ट पॉइंट है बौद्ध परिक्रमा एक्सप्रेसवे। ये बौद्ध स्थलों की यात्रा करने हेतु प्रारंभ की गई है और इससे जो जुड़े जिले हैं वो हैं कौशाम्बी, प्रयागराज, वाराणसी, गोरखपुर, लखनऊ, गया, राजगीर, वाराणसी और पटना। यहाँ से जो है ये जो है गुजरती है। अब दोस्तों अब आइए बात करते हैं लखनऊ प्लान का संबंध। ठीक है, लखनऊ प्लान का संबंध, ये सड़कों के विकास संबंधी जो है 10 वर्षीय प्लान किए गए हैं। कब किए गए हैं? 1985 में। उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई है आपसे पूछे तो ये जो चलाई गई है मार्च अठारह सौ उनसठ में चलाई गई है। ये चलाई गई है प्रयागराज से कानपुर के बीच अठारह सौ उनसठ में उत्तर प्रदेश में पहली रेलगाड़ी चलाई जाती है। उत्तर प्रदेश में रेलवे जोन के मुख्यालय कहाँ कहाँ स्थित हैं? उत्तर प्रदेश की मैं बात कर रहा हूँ तो उत्तर प्रदेश में जो रेलवे जोन के मुख्यालय हैं वो हैं उत्तर पूर्वोत्तर रेलवे गोरखपुर में है और मध्य रेलवे पूछे तो ये प्रयागराज में, तो यहाँ पर मुख्यालय स्थित है उत्तर प्रदेश के। अब दोस्तों अब बात करते हैं, आइए यहाँ पर अगर आपसे पूछे दोस्तों बताइए कि भारतीय रेलवे का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म तो जो है भारतीय रेलवे का, तो देखिए विश्व का भी हो गया है तो यहाँ पर ये नहीं है, ठीक है, ये है सिद्धू रुदा स्वामी प्लेटफॉर्म। क्या हो गया है? सिद्धू रुदा स्वामी प्लेटफॉर्म हो गया है। कितना हो गया है? डेढ़ किलोमीटर का, एक पॉइंट फाइव किलोमीटर का, थोड़ा यहाँ पर मिस्टेक है, ठीक है। तो सिद्धू रुदा स्वामी प्लेटफॉर्म हो गया और ये जो है विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है और भारत की भी सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है।
यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, डीजल इंजन निर्माण हेतु डीजल लोकोमोटिव वर्क कहाँ पर है? तो है मडुआडीह में, याद रखेंगे ये है वाराणसी में। नेक्स्ट पॉइंट है उत्तर प्रदेश में रेलवे संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो वाराणसी में स्थित है। अब आइए नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। अगर आपसे पूछे उत्तर प्रदेश रेलवे सुरक्षा आयोग का मुख्यालय कहाँ पे है? तो ये लखनऊ में। कहाँ पर दोस्तों? लखनऊ में स्थित है। यहाँ पर देखिए दोस्तों इंपॉर्टेंट हवाई अड्डे हैं, उनके बारे में चर्चा करते हैं। प्रदेश में प्रमुख हवाई अड्डों के बारे में अगर आपसे पूछे चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? तो यह लखनऊ। मौसमी जो है अमौसी हवाई अड्डा कहाँ पर है? लखनऊ पर है। यह चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। नेक्स्ट है लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, यह है वाराणसी में। खेरिया हवाई अड्डा पूछे तो यह आगरा में। बमरौली, बमरौली हवाई अड्डा यह है प्रयागराज में। चकेरी हवाई अड्डा यह है कानपुर में। फुर्सतगंज हवाई अड्डा यह है बरेली में, रायबरेली में है फुर्सतगंज, याद रखें। और हिंडन हवाई अड्डा यह है गाजियाबाद में। डॉक्टर अंबेडकर जो है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा यह है मेरठ में। कहाँ पर दोस्तों? मेरठ में है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट आपसे पूछें कि बताइए कौन सा यहाँ पर सरसवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, कौन सा सरसवा, यह है सहारनपुर में। नेक्स्ट नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पे है आपसे पूछे तो ये बमरौली में है या प्रयागराज में है। नेक्स्ट पॉइंट है नेशनल पैराशूट ट्रेनिंग कॉलेज, यह है आगरा में। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड्डयन अकादमी कहाँ पर है? तो फुर्सतगंज में है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग स्थित है तो यह है गंगा नदी। कौन सा? गंगा नदी, ठीक है, प्रयागराज से हल्दिया, प्रयागराज से हल्दिया के बीच है, ठीक है, तो याद रखेंगे, जिसकी लंबाई है 1620 किलोमीटर। अब आइए दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं, आपसे पूछा गया है कि दिल्ली कोलकाता जो एच एन एच टू से नहीं जुड़ा है तो वो नहीं जुड़ा है लखनऊ, ठीक है, लखनऊ नहीं जुड़ा है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपसे अगर पूछे कि बताइए उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग, उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला, तो एन एच सेवन है, वाराणसी से कन्याकुमारी। नेक्स्ट पॉइंट है प्रदेश के तीसरे रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना कहाँ की गई? तो ये जो है रेल कोच फैक्ट्री ये लालगंज जो है रायबरेली में की गई है। तो ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है, याद रखेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि बताइए कि एशिया एवं भारत का सबसे बड़ा बिजली लोको सेट कहाँ है? तो ये है जो है मुगल सराय में। कहाँ पर दोस्तों? मुगल सराय में है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि बताइए यहाँ पर प्रति व्यक्ति आय की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के क्षेत्र का घटता क्रम, प्रति व्यक्ति आय की दृष्टि से, तो देखिए पहले जो है वो है पश्चिमी क्षेत्र, फिर बुंदेलखंड क्षेत्र, वो केंद्रीय क्षेत्र और पूर्वी क्षेत्र। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक और सबसे कम विकसित क्षेत्र कौन है? तो सबसे ज़्यादा जो है विकसित क्षेत्र है वो पश्चिमी क्षेत्र और सबसे कम वो है पूर्वी क्षेत्र। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे कि बताइए प्रौद्योगिक विकास की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र कौन सा है, तो मैंने बताया बताया पश्चिमी क्षेत्र है। यहाँ पर प्रौद्योगिकी विकास की गति देने के लिए उद्योग बंधु का गठन कब किया गया है? तो उद्योग बंधु का गठन जो किया गया है उन्नीस सौ इक्यासी में किया गया है, याद रखेंगे। अब दोस्तों आइए प्रमुख उद्योग व संबंधित स्थल कौन-कौन से हैं इनके बारे में चर्चा करते हैं। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से बनाए जाते हैं। आप यहाँ पर देखिए प्रमुख उद्योग और संबंधित स्थल। आपसे पूछे कि मुरादाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है, तो है दोस्तों किसके लिए? पीतल के लिए प्रसिद्ध है। और मेरठ किसके लिए प्रसिद्ध है, तो है कैंची के लिए। रायबरेली किसके लिए प्रसिद्ध है? कत्था के लिए, ठीक है। गोरखपुर ये है टेराकोटा के लिए, ठीक है। और बेत उद्योग ये है बरेली प्रसिद्ध है। जो है लकड़ी की नक्काशी के लिए सहारनपुर प्रसिद्ध है। खेल के सामान के लिए मेरठ प्रसिद्ध है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है दोस्तों, आपसे पूछे सीमेंट, ये है दादरी। कागज़ के लिए सहारनपुर मुजफ्फरनगर प्रसिद्ध है। दिया सलाई के लिए बरेली पसंद है। चमड़ा के लिए आगरा कानपुर प्रसिद्ध है, याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछा गया है कि बताइए कि उत्तर प्रदेश के औद्योगिक विकास जो है प्राधिकरण के बारे में बात करते हैं, ठीक है। वर्ष गठन के बारे में बात करें, उत्तर प्रदेश प्रौद्योगिकी विकास गठन के बारे में। अब देखिए नोएडा, नोएडा जो है यहाँ पे नवीन ओखला उद्योग विकास प्रारंभ हुआ है उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है। भदोही औद्योगिक विकास प्रारंभ हुआ है यहाँ पर बीड़ा कहाँ पर अट्ठारह सौ इक्यासी में, ठीक है, याद रखें। गोरखपुर औद्योगिक विकास जो है प्राधिकरण ये जो है इसकी स्थापना होती उन्नीस सौ अट्ठासी में, ठीक है, जिसका नाम गीडा है। सत जो यहाँ पर देखिए पूछा गया है सतहरिया औद्योगिक विकास प्राधिकरण, इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ नवासी में। ग्रेटर नोएडा, देखिए यहाँ पर क्या पूछा है, ग्रेटर नोएडा बृहदी नवीन ओखला जो है ईंधन आधारित जो है प्राधिकरण, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानबे में की जाती है। लखनऊ औद्योगिक विकास प्राधिकरण की स्थापना दो हज़ार पाँच में की जाती है, याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों अगर आपसे पूछें कि बताइए यमुना एक्सप्रेसवे जो है औद्योगिक विकास प्राधिकरण की स्थापना ये दो हज़ार एक में की जाती है।
आइए दोस्तों यहाँ पर अगर आपसे पूछे कि बताइए उत्तर प्रदेश, यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उत्तर प्रदेश जो है खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना कब की जाती है? तो दोस्तों ये जो की जाती है, याद रखेंगे, ये की जाती है 1960 में। नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर प्रदेश में सॉफ्टवेयर और बिजनेस प्रोसेस आउट सर्विसिंग का सबसे बड़ा केंद्र कहाँ पर है? तो ये है नोएडा में। अब आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं यहाँ पर देखिए इसके बारे में बात करेंगे। अब हम जो है क्लस्टर विकास योजना के तहत जो है क्लस्टर, उनके बारे में बात करेंगे। अगर आपसे पूछे दोस्तों, यहाँ पर देखिए कारपेट क्लस्टर्स के बारे में, तो कारपेट जो क्लस्टर इसके लिए भदोही प्रसिद्ध है। ग्लास बीड्स के लिए वाराणसी जो है, कालीन क्लस्टर के लिए मिर्जापुर और पटारी क्लस्टर के लिए खुर्जा और बुलंदशहर, लेदर क्लस्टर के लिए चौरी चौरा गोरखपुर प्रसिद्ध है, याद रखेंगे। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, वीडियो पसंद आ रही होगी दोस्तों। आप देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपसे पूछा गया है किसके बारे में चर्चा करेंगे हम, उत्तर प्रदेश जो है प्रमुख खनिज, ठीक है, और ऊर्जा संसाधन जो है संसाधन से संबंधित जो प्रश्न प्रश्न है उनसे चर्चा करेंगे। उन पर उत्तर प्रदेश जो है प्रमुख खनिज और ऊर्जा संसाधन से संबंधित प्रश्न से इस पर चर्चा करने वाले हैं, तो याद रखना। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा गया है, याद रखेंगे क्या पूछा गया है, खनिज संपदा की दृष्टि से उत्तर प्रदेश जो है वो निम्न मध्यम श्रेणी में आता है होने वाले राज्य, ठीक है, जो दो प्रतिशत वाला राज्य है। तो इसमें देखिए क्या पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश राज्य खनिज निगम, इसका जो विकास निगम का स्थापना जो किया जाता है ये उन्नीस सौ चौहत्तर में किया जाता है, याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे कि उत्तर प्रदेश की पहली खनिज नीति घोषित की गई है, ठीक है, खनिज विकास उद्योग का दर्जा दिया गया है, ये जो है उन्नीस सौ अड़सठ अट्ठानबे में दिया गया है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, बलुआ पत्थर, चूना पत्थर के भंडार व उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का स्थान आपसे पूछे तो ये दूसरा स्थान है। कौन सा स्थान? दूसरा स्थान है राज्य में उत्तर प्रदेश का।
अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है, आपसे पूछे कि बताइए कोयला भंडार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का आठवां स्थान है। उत्तर प्रदेश में कोयला पाया जाता है, तो उत्तर प्रदेश का आठवां स्थान है कोयला भंडार में। तो ये कोयला जो पाया जाता है सिंगरौली और सोनभद्र में पाया जाता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, सिलिका सैंड जिसे कांच बालू बोलते हैं, उत्पादन में देश में उत्तर प्रदेश का जो स्थान है दूसरा स्थान है, और जो आंध्र प्रदेश है वो पहला स्थान पर है आंध्र प्रदेश। यहाँ पर नेक्स्ट सिलिका सैंड पाया जाता है तो प्रयागराज, बांदा, चित्रकूट, चंदौली और झांसी यहाँ पर पाया जाता है। ठीक, याद रखें ये कांच बालू होता है कांच का। अब आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर आपसे पूछा गया है सिलिका सैंड मुख्यतः प्रदेश की किन नदियों से प्राप्त होता है? तो गंगा और यमुना से प्राप्त होता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, यहाँ पर हम बात करेंगे प्रमुख खनिज और उनके उत्पादन क्षेत्र के बारे में। यहाँ से भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपसे पूछे चूना पत्थर, तो चूना पत्थर यहाँ पर मिर्जापुर और यहाँ पर एक ही राज्य याद रखेंगे, पहला जरूर याद रखेंगे, ठीक है। कजराहट जो कि सोनभद्र में है, ये चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है। बॉक्साइट, बॉक्साइट बांदा, चंदौली, ठीक है, याद रखेंगे। डोलोमाइट मिर्जापुर, सोनभद्र, बांदा। हीरा के लिए बांदा और मिर्जापुर। ग्रेफाइट के लिए हमीरपुर और चुनार जो है मिर्जापुर में ये प्रसिद्ध है। यूरेनियम के लिए ललितपुर प्रसिद्ध है। जिप्सम, जिप्सम जो है झांसी और हमीरपुर। अब आइए दोस्तों यहाँ पर देखिए तांबा, तांबा के लिए ललितपुर, किसके लिए? तांबा, तांबा के लिए ललितपुर और जो का वहाँ का जो सोनराई क्षेत्र है प्रसिद्ध है। सैंडस्टोन ये मिर्जापुर सोनभद्र प्रसिद्ध है और फायर क्ले के लिए ये मिर्जापुर प्रसिद्ध है। उत्तर प्रदेश की नई नीति ऊर्जा जो लागू की है, इसका गठन सन 2003 में किया गया है। और यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है कि राज्य के कुल विद्युत उत्पादन में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो यह तापी विद्युत का सर्वाधिक योगदान है। अब आइए यहाँ पर पूछा गया आपसे, देखिए यहाँ पर कि सबसे राज्य की सबसे बड़ी पुरानी तापी परियोजना कौन सा है? राज्य की सबसे बड़ी पुरानी तापी परियोजना यह है हरदुआगंज तापी परियोजना, ठीक है, और रूस के सहयोग से बनाई जाती है ये 1942 में। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट, राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो यह है रिहंद जल विद्युत परियोजना, ठीक है।
रिहंद जल विद्युत परियोजना, ठीक है, सोनभद्र में है, याद रखेंगे। नेक्स्ट है परीक्षा ताप विद्युत परियोजना कहाँ पर है? तो यह झांसी में। अनपरा ताप विद्युत परियोजना यह सोनभद्र में है। और पनकी विस्तार ताप विद्युत परियोजना यह है कानपुर में, याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे कि बताइए कि राज्य में स्थापित एकमात्र परमाणु संयंत्र केंद्र कौन सा है, वो है नरौरा। कौन सा है? नरौरा है, याद रखेंगे नरौरा, ठीक है, नरौरा है, याद रखेंगे। और भारी जल आधारित जो है परमाणु विद्युत केंद्र यह है बुलंदशहर, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में की जाती है। नरौरा की उन्नीस सौ बानवे में की जाती है। प्रदेश में एनटीपीसी के गैस आधारित संयंत्र कितने हैं? तो है तीन, ठीक है, औरैया, ठीक है, और आंवला दादरी। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है माता टीला जल विद्युत परियोजना, यह बेतवा नदी झांसी में। नेक्स्ट है सर्वाधिक जल विद्युत केंद्र स्थापित कहाँ पर है? तो यह ऊपरी गंगा नहर पर। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है, अगर आपसे पूछें कि उत्तर प्रदेश में नवीनीकरणीय ऊर्जा के महत्व को दृष्टिगत वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना की गई है तो उन्नीस सौ तिरासी में की गई है। अब आइए दोस्तों बात करते हैं निजी क्षेत्र की प्रमुख विद्युत इकाइयाँ कौन-कौन सी है। अगर आप यहाँ पर देखिए रोजा ताप विद्युत परियोजना ये है शाहजहांपुर में, ठीक है, कहाँ पर है? शाहजहांपुर में, रिलायंस द्वारा स्थापित की गई। बारह संगम ताप विद्युत परियोजना ये प्रयागराज में है, ठीक है, और ललितपुर ताप विद्युत परियोजना ये ललितपुर में है, बजाज ग्रुप द्वारा शुरू की गई है। अब आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर पूछा गया है देखिए, केंद्र सरकार के सहयोग से प्रदेश के सोलर सिटी के रूप में विकसित किए जाने वाले जिले, सोलर सिटी के रूप में विकसित करने वाले जिले जो हैं वो आगरा है, मुरादाबाद है, प्रयागराज है। यहाँ पर नेक्स्ट शीत जो है शीतला जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है आपसे पूछे तो ये झांसी में है। नेक्स्ट है वह गांव जिसका अपना सोलर पावर प्लांट है तो है रामपुरा झांसी, ठीक है, आठ दशमलव सात किलोवाट का खुद का पावर प्लांट है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है ओबरा जल विद्युत केंद्र, ये है रिहंद नदी पर, ठीक है, ओबरा है जो कि सोनभद्र में है।
अब आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर देखिए, अगर आपसे पूछे कि बताइए उत्तर प्रदेश, यहाँ पर किसके बारे में चर्चा करेंगे? उत्तर प्रदेश प्रमुख ऐतिहासिक धार्मिक जो है स्थल और पर्यटन के बारे में हम चर्चा करेंगे। उत्तर प्रदेश के जो ऐतिहासिक धार्मिक स्थल पर्यटन हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। दोस्तों अगर आपसे पूछे बताइए उत्तर प्रदेश पर्यटन विकास निगम का स्थापना कब की गई, तो 1974 में इसकी स्थापना की जाती है। कब की जाती है दोस्तों? 1974 में इसकी स्थापना की जाती है। और पर्यटन को उद्योग का दर्जा जो दिया जाता है ये 1988 में दिया जाता है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, प्रदेश में हेरिटेज आर्क के रूप में विकसित किया जा रहा है कौन सा सर्किट पर? ये आगरा लखनऊ वाराणसी, आगरा लखनऊ वाराणसी। नेक्स्ट है, यूनेस्को विश्व धरोहर सूची में शामिल उत्तर प्रदेश के स्मारक कौन कौन से हैं? तो यह है आगरा का किला, ठीक है, ताजमहल और फतेहपुर सीकरी। यह है विश्व धरोहर में जो है इनको घोषित किया गया है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर पूछें कि विदेशी पर्यटकों के लिए प्रदेश का महत्वपूर्ण दार्शनिक स्थल कौन सा है, तो ये है ताजमहल, ठीक है, ताजमहल है। और भारत का भी जो है जो है पर्यटक स्थल है दार्शनिक रूप से। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है तलैया परियोजना। तलैया परियोजना ये जापान के सहयोग से चलाई जा रही है, ठीक है, और बौद्ध परिपथों का निर्माण इसमें किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है जैन धर्म के तीर्थ, जैन धर्म के तीर्थकरों की जन्मभूमि कौन सी है? तो है अयोध्या, ठीक है, अयोध्या है। ऋषभ देव की जन्मस्थली यहाँ मानी जाती है अयोध्या, याद रखेंगे। आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपसे पूछा गया है, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है कि पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ किया, कहाँ पर किया? अयोध्या में किया। आपसे पूछेगा पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ कहाँ पर किया, तो अयोध्या में किया है। नेक्स्ट देखिए, महाजनपद काल में उत्तरी पंचाल की राजधानी अहिछत्र कहाँ है? जो उत्तरी जो है उत्तरी पंचाल की राजधानी अहिछत्र थी वो कहाँ है? तो यह है बरेली जनपद में। नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता का पूर्वी प्रसार स्थल।
कौन सा था? तो आलमगीरपुर, जो कि मेरठ में है और हिंडन नदी के किनारे पर बसा हुआ है। नेक्स्ट देखिए, अगर आपसे पूछे कपिल वस्तु शाक्य गणराज्य की राजधानी ये कहाँ पर है? तो ये है पिपरहवा। कहाँ पे? पिपरहवा में। पिपरहवा ये है सिद्धार्थनगर, यहाँ पर है। अब दोस्तों आइए नेक्स्ट बात करते हैं। यहाँ पर गौतम बुद्ध, बुद्ध और जैन दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल आपसे पूछे तो यह है कहाँ पर? कौशाम्बी में है। बौद्ध और जैन दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल आपसे पूछे कहाँ पर है तो यह है कौशाम्बी। ठीक है, वत्स जनपद की ये राजधानी थी कौशाम्बी, तो याद रखें वत्स जनपद की राजधानी। नेक्स्ट है कि बताइए कि प्रसिद्ध जैन तीर्थ प्रभासगिरी स्थित कहाँ पर है? तो यह है कौशाम्बी में। नेक्स्ट है भक्त संत मलूक दास की जन्म स्थली कहाँ है? तो वो है कड़ा कौशाम्बी में। नेक्स्ट आपसे पूछे अकबर के नवरत्नों में से एक बीरबल जो है, बीरबल का जन्म स्थान कहाँ पर है? तो वो है कालपी। कालपी पर बीरबल का जन्म स्थान है। आइए देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है हमारा आपसे, आपसे पूछे कि जन्म जो जैन धर्म, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर जो तीर्थंकर हैं पार्श्वनाथ का जन्म कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ काशी में। नेक्स्ट, जयचंद को मोहम्मद गोरी ने किस युद्ध में पराजित किया? तो ये किया है चंदावर जो है का युद्ध, चंदावर का युद्ध में। तो उन्नीस सौ चौरानवे में, वो ग्यारह सौ चौरानवे चंदावर का युद्ध होता है और जयचंद और मोहम्मद गोरी के बीच। ठीक है, तो याद रखना जयचंद को मोहम्मद गोरी ने पराजित किया है और ये जो है चंदावर का युद्ध है और ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ है और ये कहाँ पर है? कन्नौज इटावा में। आइए देखिए नेक्स्ट, जौनपुर जो है की स्थापना सिरे जो सिराज ए हिंद बोलते हैं, जौनपुर को सिराज ए हिंद बोलते हैं, इसकी स्थापना, इसकी स्थापना पूछे तो फिरोज शाह तुगलक ने मोहम्मद तुगलक के स्मृति में करवाया। नेक्स्ट पॉइंट है गुप्तकालीन दशावतार। देखो यहाँ पर गुप्तकालीन दशावतार मंदिर कहाँ पर है? तो ये है देवगढ़ ललितपुर, देवगढ़ ललितपुर। अब आइए यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, अगर आपसे पूछे कि हर्षवर्धन प्रति पांचवें वर्ष महामोक्ष परिषद का आयोजन कहाँ करता था? तो ये प्रयागराज में करता था। नेक्स्ट, गुप्त, गुप्तों की धार्मिक संस्कृत राजधानी कहाँ थी? तो ये थी प्रयागराज में। नेक्स्ट, प्रसिद्ध इतिहासकार जियाउद्दीन बरनी का जन्म स्थान आपसे पूछे कहाँ था? तो ये था दोस्तों कहाँ पर? बरन जो है बुंद, बुलंद शहर में। नेक्स्ट आपसे पूछे गुप्तकालीन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध भीतर गांव कहाँ स्थित है? तो यह है कानपुर देहात में रमाबाई नगर।
अब आइए दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपसे पूछे दोस्तों कि गुप्तकालीन स्थल भीतरी स्थित है तो यह है गाजीपुर में और भीतरी गांव कानपुर में है। नेक्स्ट पॉइंट, सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया का जन्म स्थान आपसे पूछे तो यह है बदायूं में। नेक्स्ट, सुल्तान बनने से पूर्व इल्तुतमिश कहाँ का इक्तादार था? तो ये था बदायूं का। नेक्स्ट आपसे पूछे भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का आगाज कहाँ हुआ? तो ये मेरठ से हुआ है 10 मई अठारह सौ सत्तावन से। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए यहाँ पर कि वाराणसी के निकट स्थित सारनाथ के अन्य नाम, तो ये था सारनाथ का अन्य नाम ऋषभ पंथ नगर, ठीक है, ये था। नेक्स्ट है भगवान बुद्ध का पहला उपदेश क्या कहलाया? धर्म चक्र परिवर्तन। कहाँ पर दिया? सारनाथ में। नेक्स्ट है धामेक स्तूप और धर्म राजका स्तूप ये कहाँ पर है? ये सारनाथ में है। नेक्स्ट, बुद्ध ने स्त्रियों को संघ में प्रव्रज्या की अनुमति दिया कहाँ पर? अंशिका से, अंशिका में क्या दिया? संसी संकीसा, संकीसा में। नेक्स्ट है भगवान बुद्ध ने सर्वाधिक 25 वर्षों का काल व्यतीत किया कहाँ पर? मतलब 25 वर्ष तक कहाँ पर सब तपस्या की? तो ये थी श्रावस्ती में, तो याद रखें श्रावस्ती। नेक्स्ट है आपसे पूछे आजीवक संप्रदाय के प्रवर्तक मक्खली दास गोसाल का जन्म कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ श्रावस्ती में। कहाँ पर दोस्तों? श्रावस्ती। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट आपसे पूछे कि बताइए सूरसेन महाजनपद की राजधानी, तो ये है दोस्तों मथुरा। कहाँ पर दोस्तों? मथुरा है इसकी राजधानी। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए अगर आपसे पूछे कि कुषाणों के पूर्वी साम्राज्य की राजधानी जो है मूर्ति कला एवं व्यापार का प्रमुख केंद्र क्या था? तो ये था मथुरा। नेक्स्ट, प्राचीन काल में जो है ब्रह्मवर्त तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध जो है जहाँ महर्षि महर्षि वाल्मीकि का आश्रम कहाँ था? तो यह था दोस्तों बिठूर। कहाँ पे था? बिठूर महर्षि वाल्मीकि का आश्रम था। नेक्स्ट पॉइंट, बेगम समरू द्वारा बनाया गया विशाल चर्च, तो यह था सरधना जो कि मेरठ में है। अब आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया है दोस्तों कि बताइए कि पृथ्वी का सर्वोपरि तीर्थ किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है चक्र तीर्थ नैमिषारण्य को। तो इसे कहा जाता है पृथ्वी का सर्वोपरि तीर्थ कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, जैनों की काशी कहा जाता है किसे? ये हस्तिनापुर को कहा जाता है, जैनों की काशी हस्तिनापुर को। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, प्रसिद्ध संत सैयद सलार व मसूद गाजी की दरगाह कहाँ पर है? तो ये है बहराइच में। कहाँ पर दोस्तों? बहराइच में है। आइए दोस्तों यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, अगर आपसे पूछे कि बताइए नगर महोदय श्री के उपनाम से प्रसिद्ध नगर कौन सा है? तो कन्नौज है। तो याद रखें इसे इत्र की नगरी भी कहते हैं कन्नौज को। अब नेक्स्ट पॉइंट, आगरा की स्थापना किसने की? तो किसने की? सिकंदर लोदी ने 1504 में आगरा नगर की स्थापना करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, मुगल काल में हिंसा का प्रमुख केंद्र क्या था? तो ये था आगरा। आगरा जो है वो मुगल काल में हिंसा का प्रमुख केंद्र माना जाता है। नेक्स्ट, प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वरीस अली शाह की जो है मज़ार कहाँ पर है? दरगाह पूछे या मज़ार पूछे तो ये है देवा शरीफ। ये देवा शरीफ जो है वो बाराबंकी में है। दोस्तों याद रखना। आइए अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है कि बताइए महाजनपद काल में पूर्वी पंचाल जनपद की राजधानी कंपली जो है कंपली किन महाभारत कालीन चरित्रों का जन्म स्थान रहा? तो ये था जो द्रौपदी और द्रोणाचार्य, तो इनका जो जन्म स्थान रहा है। आगे देखिए नेक्स्ट, महाजनपद काल में मल्ल गणराज की राजधानी क्या थी? तो ये थी कुशीनगर, कुशीनगर थी। और यहीं पर भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था, ठीक है, यहीं पर उनकी मृत्यु हुई थी और इस मृत्यु को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपसे पूछा गया है किसके शासन काल में अवध की राजधानी फैजाबाद से लखनऊ लाई गई? तो ये जो अवध की राजधानी फैजाबाद से लखनऊ लाई गई है नवाब आसफ़ुद्दौला के शासन काल में। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ पर हुआ? तो हुआ वाराणसी, ठीक है, वाराणसी, वाराणसी में हुआ है। वाराणसी में फैदनी जो है भदैनी ही हुए वहाँ पर हुआ है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, प्रेम मंदिर स्थित है कहाँ पर? यह है वृंदावन में। वृंदावन में प्रेम मंदिर स्थित है जो है कृपालु जी महाराज से संबंधित है ये। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट, लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो ये है गाजीपुर में। गाजीपुर में जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस की दरगाह स्थित है। नेक्स्ट है क्रांति नगर के नाम से विख्यात है, तो वो है मेरठ। ठीक है, यहीं से वो है अट्ठारह सौ सत्तावन में क्रांति शुरू होती है, तो मेरठ इसका राइट आंसर है। देखिए हींग व गुलाल नगरी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो ये हाथरस प्रसिद्ध है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। अगर आपसे पूछे चौरा चौरी चौरा किस जिले में स्थित है, तो ये चौरी चौरा जो है वो है गोरखपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है विश्व का प्राचीनतम जीवंत नगर शहर कौन है? तो वह है काशी या वाराणसी। ये विश्व का प्राचीनतम जीवंत शहर है। नेक्स्ट है उदयन वासवदत्ता की कथा संबंधित है, तो उदयन वासवदत्ता की जो कथा है वो कौशाम्बी से संबंधित है। नेक्स्ट है जेके मंदिर कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो यह है कानपुर में। आपसे पूछे भारत माता मंदिर कहाँ पर है? तो यह है वाराणसी में। और आपसे पूछे प्रतिष्ठानपुरी व ऋषभ देव की जो है तप स्थली कहाँ पर है? तो है कहाँ पर? झूसी में। झूसी कहाँ पर है दोस्तों? प्रयागराज में। आइए यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है कि आपसे पूछे कि बताइए उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो ये चौदह फरवरी को मनाया जाता है उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन दिवस। और इसका जो प्रारंभ होता है ये दो हज़ार सोलह से इसको प्रारंभ किया जाता है। नेक्स्ट देखिए उत्तर प्रदेश में इको टूरिज्म पॉलिसी का प्रारंभ कहाँ हुआ, कब से हुआ? तो ये हुआ है दो हज़ार चौदह से। नेक्स्ट है मंदिरों और घंटों का नगर, यह है वाराणसी। अगर आपसे पूछे चित्रित धूसर मृदभांड से संबंधित जो है अंतर्जी खेड़ा कहाँ स्थित है? तो यह है एटा जिले में। ठीक है, याद रखें। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि बताइए स्वामी हरिदास कहाँ निवास करते थे? तो स्वामी जो हरिदास हैं वो वृंदावन के निधि वन में निवास करते थे। अब आइए दोस्तों बात करते हैं उत्तर प्रदेश से कला एवं संस्कृत के बारे में। आइए बात दोस्तों जानते हैं इसके बारे में। आपसे पूछे उत्तर प्रदेश के ऐतिहासिक सांस्कृतिक कलात्मक विकास के संरक्षण प्रदर्शन अध्ययन हेतु संस्कृत विभाग की स्थापना जो है कब की गई? तो ये की गई है उन्नीस सौ सत्तावन में। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी, तो ये है लखनऊ में। कहाँ पर दोस्तों? लखनऊ में। स्थापना उन्नीस सौ तिरसठ में की जाती है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ पर है? तो यह है लखनऊ में। स्थापना इसकी है जो है उन्नीस सौ अट्ठासी से नवासी के बीच इसकी स्थापना होती है। नेक्स्ट पॉइंट, उत्तर प्रदेश में जो है स्थापत्य कला के प्राचीन साक्ष्य जो है वो मौर्यकालीन में मिलते हैं, तो याद रखें। अब आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि दोस्तों बताइए कि मंदिर निर्माण कला का विकास जो हुआ है कब हुआ है? तो ये गुप्त काल से हुआ है। नेक्स्ट है मुगल चित्रकला शैली की नींव जो है किस समय पड़ी? तो हुमायूं के समय से पड़ी। अगर आपसे पूछे मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल माना जाता है तो ये माना जाता है जहांगीर के काल को जो मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल माना जाता है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, अगर आपसे पूछे कि उत्तर प्रदेश कला एवं शिल्प महाविद्यालय की स्थापना कब होती है तो उन्नीस सौ ग्यारह में इसकी स्थापना होती है। नेक्स्ट देखिए लखनऊ चित्रकला शैली के जनक, तो ये है आसित कुमार हलदार, तो याद रखें, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे बुद्ध का महात्याग जो है के चित्रकार कौन है, तो ये है रणबीर सक्सेना। किसके? बुद्ध का गृहत्याग, इसके जो चित्रकार हैं वो रणबीर सक्सेना हैं। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है आपके लिए और आपसे पूछा गया है कि बताइए सत्यम शिवम सुंदरम के चित्रकार कौन है, तो ये हैं शिवनंदन नौटियाल। कौन सर? शिवनंदन नौटियाल। रामलीला के चित्रकार कौन है, तो यह है भवानी चरण ग्यू। नेक्स्ट है संगीत का बाइबिल की संज्ञा किसे दी गई, तो भरत मुनि नाट्य शास्त्र। यहाँ पर देखिए ध्रुपद शैली में ईरानी शैली का मिश्रण कर ख्याल गायन का आविष्कार किया गया, तो ये किया है अमीर खुसरो ने। नेक्स्ट पॉइंट है तबला एवं सितार का आविष्कार, तो तबला एवं सितार का आविष्कार अमीर खुसरो ने किया। नेक्स्ट पॉइंट है भारत का विशाल चित्रकला संग्रहालय जो है भारत कला भवन, इसकी स्थापना 1950 में होती है। कहाँ पर? वाराणसी में इसकी स्थापना होती है। आइए दोस्तों यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, अगर आपसे पूछे कि बताइए ठुमरी गायिका गिरजा देवी का संबंध जो है किस घराने से है, तो यह है बनारस घराने से। नेक्स्ट जो है बन बिंदादीन, यहाँ पर देखिए बिंदादीन शंभू महाराज, लच्छू महाराज या बिरजू महाराज और जो है अच्छन महाराज का संबंध किससे है, तो यह है कथक से। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। यहाँ पर नेक्स्ट है अमीर खुसरो को खुसरो द्वारा प्रारंभ किए गए ख्याल गायन, किसके द्वारा प्रारंभ किए गए ख्याल गायन? अमीर खुसरो द्वारा जो है शीर्ष पर पहुंचने का श्रेय जो है किस घराने से है? तो रामपुर घराने से। यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य कौन है? तो वो है कौन सा दोस्तों? कथक। कथक नृत्य का प्रेरणा और उन्नायक किसे माना जाता है? तो ये ठाकुर प्रसाद को माना जाता है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है, कथक में ठुमरी गायन का समावेश किसने किया? तो ये किया है बिंदादीन ने। यहाँ पर देखिए दोस्तों, प्रमुख लोकगीत कौन कौन से हैं थोड़ा जान लेते हैं और कौन सा स्थान प्रसिद्ध है। देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, जो भी इंपॉर्टेंट है वहीं पढ़ना है, बाकी मुझे फर्जी कुछ भी नहीं पढ़ना है। तो देखिए यहाँ पर कजरी, कजरी जो है मिर्जापुर में प्रसिद्ध है कजरी के लिए, ठीक है, ये प्रमुख लोकगीत है कजरी, मिर्जापुर वाराणसी में भी होता है। बिरहा, बिरहा जो है पूर्वांचल में। सोहर, सोहर जो है अवध, अवध पूर्वांचल में होता है। आल्हा ये बुंदेलखंड में प्रसिद्ध है। और दोस्तों यहाँ पर देखो इसुरी फाग, फाग जो है ये भी बुंदेलखंड और आल्हा भी बुंदेलखंड। और होरी, होरी देखो ये फाग, होली फाग जो रसिया है ये ब्रज क्षेत्र में मनाया जाता है, तो वहाँ पर प्रसिद्ध है होरी फाग रसिया। और ईसुरी भाग जो फाग है ये बुंदेलखंड, आल्हा भी बुंदेलखंड, सोहर अवध में, बिरहा जो है वो है पूर्वांचल और कजरी हिमाचल जो है मिर्जापुर में मनाया जाता है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर प्रमुख लोक नृत्य के बारे में देखिए, इंपॉर्टेंट है जो भी वही पढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए प्रमुख लोक नृत्य आपसे मुझे ख्याल नृत्य ये बुंदेलखंड, ठीक है, रास नृत्य या झूला नृत्य, मयूर नृत्य और चरकुला नृत्य ये ब्रज क्षेत्र से संबंधित है। किस क्षेत्र से? ब्रज क्षेत्र से। यहाँ पर देखिए आपसे पूछे धुरिया, राई, दीप, देवी, कार्तिक, सोरा, पाई डंडा ये किसमें प्रसिद्ध है, किस क्षेत्र से? बुंदेलखंड क्षेत्र से। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट नटवारी और कंठ घोड़वा ये धोबिया क्षेत्र से संबंधित है। और यहाँ पर देखिए कहरुआ, ठीक है, कहरुआ और धीवर ये पूर्वांचल से संबंधित है। नेक्स्ट है जोगनी और कलाबाणी ये है अवध क्षेत्र से। कर्मा, कर्मा सोनभद्र और मिर्जापुर से संबंधित है। आइए नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे कि राहुला, राहुला बुंदेलखंड से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए आधुनिक शास्त्रीय हिंदी रंगमंच का जनक किसे माना जाता है? तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है।
आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए, अगर आपसे पूछे कि बताइए उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य, तो उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य कौन है? रामलीला। देखिए ऐसे जान लीजिए, रामलीला है, रासलीला है, नौटंकी है, ये उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य हैं। और रामलीला जो है वो रामनगर, वाराणसी, प्रयागराज, अयोध्या यहाँ पर आयोजित की जाती है। और रास जो है लीला है वो ब्रज क्षेत्र में, नौटंकी जो है वो कानपुर और हथरास इसके लिए प्रसिद्ध हैं। अब देखिए यहाँ पर देखिए दोस्तों, राज्य में सर्वाधिक जो है छियासी मेले का आयोजन कहाँ है? सबसे ज़्यादा मेला कहाँ पर रखते हैं उत्तर प्रदेश में? तो मथुरा में लगते हैं। कितने मेले? छियासी मेले। छियासी मेले सबसे ज़्यादा मथुरा पे लगाए जाते हैं। अब आइए और मेलों की बात करते हैं। यहाँ पर प्रमुख मेलों में आयोजन जो स्थल होते हैं उनके बारे में चर्चा करते हैं। तो प्रमुख मेलों व उनके आयोजन स्थल, देखिए आपसे पूछे अगर बटेश्वर मेला, तो ये पशुओं का मेला है और ये आगरा में लगता है। कहाँ पर दोस्तों? आगरा में बटेश्वर मेला का आयोजन किया जाता है और ये जो है पशुओं का मेला है। तो ये भी बात आप याद रखेंगे, पशुओं का मेला। अगर आपसे पूछे नौचंदी मेला कहाँ पे लगता है, तो नौचंदी मेला जो है मेरठ में लगता है। और दादरी मेला है, ये पशुओं का मेला है, ये भी बलिया में लगता है। गढ़ मुक्तेश्वर मेला ये हापुड़ में लगता है। हरिदास जयंती जो मनाई जाती है यह निधिवन वृंदावन में मनाई जाती है। देवा शरीफ का मेला बाराबंकी में लगता है। सैयद सलार गाजी का मेला ये बहराइच में लगता है। और गोला गोकर्णनाथ मेला ये खीरी में लगता है। तो याद रखेंगे। और देखिए इंपॉर्टेंट मेले हैं जो भी है सभी याद रखेंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे नवकटिया मेला ये वाराणसी का है। और शाकंभरी मेला देवी जो शाकंभरी देवी है ये सहारनपुर। और गोविंद साहब मेला ये अंबेडकर नगर में लगता है। खिचड़ी मेला गोरखपुर। और चैत रामनवमी का मेला ये अयोध्या में आयोजित किया जाता है। अब दोस्तों आइए बात करते हैं, यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपसे पूछे हिंदू मुस्लिम एकता का जो सुलहकुल महोत्सव मनाया जाता है वो कहाँ मनाया जाता है? आगरा रहा। कहाँ? आगरा में। त्रिवेणी महोत्सव ये प्रयागराज में मनाया जाता है। कौन सा? त्रिवेणी। अगर पूछे ताज महोत्सव ये आगरा में मनाया जाता है। कबीर महोत्सव, कबीर महोत्सव कहाँ पर? मगहर और संत कबीर नगर में। अब आइए दोस्तों बात करते हैं, यहाँ पर देखिए कुछ पॉइंट हैं। आपसे पूछे कि उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम की स्थापना कब की गई, तो ये की गई है दोस्तों कब? 1975 में। राजकीय जैन संग्रहालय की स्थापना 2003 में की जाती है मथुरा में। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में तीन राजकीय बौद्ध संग्रहालय कौन-कौन से हैं, तो यह है गोरखपुर बौद्ध संग्रहालय, तो ये राजकीय संग्रहालय है, और कुशीनगर में है, और पिपरहवा में, पिपरहवा जो है सिद्धार्थनगर में है, याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट है, यहाँ पर आपसे पूछें कि खड़ी बोली का विकास शौरसेनी से हुआ है और इसके अन्य नाम क्या हैं? तो कौरवी है खड़ी बोली के अन्य नाम, कौरवी है, हिंदुस्तानी है और नागरी है, कौन से? नागरी और सरहिंदी। ठीक है, ये जो है शौरसेनी के जो हैं, शौरसेनी से हुआ है विकास इनका, तो इन चार भाषाओं का हुआ है, तो याद रखेंगे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपसे अगर पूछे कि बताइए, यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना इस पॉइंट को, ब्रज क्षेत्र, ब्रज क्षेत्र आदि में प्रयुक्त ब्रज भाषा का विकास हुआ है। कौन कौन से इन भाषाओं का? मथुरा जो है, अलीगढ़, ठीक है, हाथरस और कासगंज ब्रज क्षेत्र के हैं और आदि में प्रयुक्त भाषा का जो विकास हुआ शौरसेनी अपभ्रंश भाषा का यहाँ पर विकास हुआ है। अब देखिए दोस्तों, फैजाबाद, फैजाबाद जो है, फैजाबाद हो या गोंडा हो, यहाँ पर देखिए फैजाबाद, गोंडा, बहराइच, सीतानगर, लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली में बोली जाने वाली जो अवधी भाषा का जो विकास हुआ है वो हुआ है अर्ध मगधी से। तो अवधी भाषा का जो विकास हुआ है आपसे पूछे तो ये अर्ध मगधी से हुआ है और इन सभी जिलों में जो है अवधी बोली जाती है। कहाँ पर? फैजाबाद, गोंडा, बहराइच, सीतानगर, लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली आदि में बोली जाने वाली अवधी भाषा है। देखिए नेक्स्ट है, प्रदेश में सर्वोदय जो है उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक लोगों द्वारा जो बोली जाने वाली उपबोली है वो है भोजपुरी। कौन सी है दोस्तों? भोजपुरी। अब आइए नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए अगर आपसे पूछे कि उत्तर प्रदेश राजकीय अभिलेखागार जो है इसकी स्थापना कब होती है, तो इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ उनचास को प्रयागराज में। कहाँ पर? उन्नीस सौ उनचास प्रयागराज में होती है। जैन और बौद्ध दोनों धर्मों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल पूछे तो यह है कौशाम्बी। उत्तर मध्य संस्कृत केंद्र कौन सा है? तो यह है प्रयागराज। नेक्स्ट है राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय कहाँ पे है? तो यह मेरठ में। नेक्स्ट है प्रदेश में कुषाण एवं गुप्तकालीन संस्कृत का एक मात्र संग्रहालय कौन सा है? तो यह मथुरा संग्रहालय। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर खड़ी बोली के विकास में प्रारंभिक महत्वपूर्ण योगदान जो है वो किसका है? अमीर खुसरो का। तो याद रखेंगे। आइए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर देखिए अब उत्तर प्रदेश शिक्षा एवं साहित्य के बारे में जानेंगे। ठीक है, उत्तर प्रदेश शिक्षा और साहित्य, ठीक है, यहाँ पर इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट जो भी है वही पढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए इलाहाबाद विश्वविद्यालय, इलाहाबाद विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तावन में प्रारंभ जो है किस कॉलेज के रूप में स्थापित हुआ होता है? तो ये जो है इलाहाबाद, ये जो है म्योर सेंट्रल कॉलेज के रूप में स्थापित किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश में जो है प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च शिक्षा के लिए अलग-अलग जो है निदेशालय कब बनाए जाते हैं? तो ये उन्नीस सौ बहत्तर में बनाए जाते हैं। नेक्स्ट है राज्य वैश्विक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब की जाती है? तो ये की जाती है अट्ठा उन्नीस सौ इक्यासी में। कब? उन्नीस सौ इक्यासी में। यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है शिक्षा मित्र योजना। जो शिक्षा मित्र योजना है ये दो हज़ार, सन 2000 से 2001 में प्रारंभ होती है शिक्षा मित्र योजना। तो ये जो है प्राथमिक शिक्षा का जो है सार्वभौमिकरण करने के लिए जो है मनकानुसार माध्य जो है अध्यापक छात्र अनुपात बनाना, ग्रामीण युवा शक्ति को जो है अपने ग्राम में शिक्षा सेवा का अवसर प्रदान करना इसका काम होता है, तो याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है, आपसे पूछे कि शिक्षा मित्र योजना के तहत जो है शिक्षा मित्रों का जो चयन होता है वो ग्राम शिक्षा समिति के द्वारा किया जाता है। यहाँ पर देखिए एशिया का सबसे बड़ा आवासीय विश्वविद्यालय कौन सा है? तो यह है बी एच यू। नेक्स्ट है छः से चौदह वर्ष की सभी बच्चों को शिक्षा प्रदान करने हेतु सर्व शिक्षा अभियान का प्रारंभ जो होता है वो सन 2001 से 2000 के बीच होता है और सभी को शिक्षा, सभी को ज्ञान देना इसका उद्देश्य है। यहाँ पर देखिए शैक्षिक दृष्टि से पिछले ब्लॉकों में बालिकाओं की शिक्षा हेतु जो है कस्तूरबा गांधी महा जो है बालिका विद्यालय की योजना जो है ये सन 2004 में की जाती है। अब आइए यहाँ पर नेक्स्ट है और आपसे पूछा है कि प्राथमिक स्कूलों में मिड डे मील योजना की जो शुरुआत होती है वो कब से होती है? तो ये उन्नीस सौ पंचानवे से होती है। याद रखेंगे कस्तूरबा गांधी व कस्तूरबा गांधी विद्यालय योजना को सौर शिक्षा अभियान में कब से शामिल कर लिया गया है? तो सौर शिक्षा जो अभियान में शामिल किया गया है ये सन 2007 और 8 में। नेक्स्ट है, आपसे पूछे कि बताइए कल्प योजना। कल्प योजना जो है वो उन्नीस सौ अट्ठानवे में शुरू होती है, कल्प योजना। नेक्स्ट है भारत सरकार के सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा कंप्यूटर के माध्यम से विभिन्न विषयों के जो होता है वो प्रोजेक्ट वो है विद्या वाहिनी प्रोजेक्ट द्वारा। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है, आपसे मुझे राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान की शुरुआत कब से होती है? तो ये मार्च सन 2009 से होती है और इसमें जो है राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान में दो चौदह से अट्ठारह वर्ष के बच्चों को रखा गया है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद, इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में लखनऊ में होती है, तो याद रखेंगे। अब देखिए नेक्स्ट है अगर आपसे पूछे कि उर्दू को प्रदेश की द्वितीय राजा जो है, द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया है, तो जो उत्तर प्रदेश की द्वितीय जो राजभाषा है, पहली राजभाषा है हिंदी और दूसरी है उर्दू। तो उर्दू को कब घोषित किया गया है राजभाषा के रूप में? तो उन्नीस सौ नवासी में घोषित किया गया है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय कौन सा है? तो राजकीय पुरुषोत्तम दास टंडन ओपन यूनियन प्रयागराज यह है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानबे में की जाती है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान यह है लखनऊ में, स्थापना होती है उन्नीस सौ अठहत्तर में। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान, यह भी लखनऊ में है, स्थापना होती है उन्नीस सौ छिहत्तर में। नेक्स्ट है कन्हैयालाल डी कन्हैयालाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान, यह है आगरा में। आइए नेक्स्ट है, आपसे पूछे उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी कहाँ पर है? तो यह है लखनऊ में, स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में होती है। उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है? लखनऊ में है। भारत भारती पुरस्कार दिया जाता है, तो ये दिया जाता है किसके द्वारा? उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के द्वारा भारत भारती पुरस्कार दिया जाता है। और विश्व भारती पुरस्कार जो है ये उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान द्वारा दिया जाता है। तो भारत भारती पुरस्कार जो है ये उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा दिया जाता है और विश्व भारती जो पुरस्कार है ये उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान द्वारा दिया जाता है। यहाँ पर देखिए बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास कब रखा गया है? तो ये रखा गया उन्नीस सौ सोलह में और इसे मदन मोहन मालवीय ने रखा है बनारस बिंदु हिंदू विश्वविद्यालय की शिलान्यास। आइए नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर अगर आपसे पूछे कि बताइए कि भारत का प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो ये जो है चित्रकूट में है। तो जगत गुरु राम द्रोणाचार्य विकलांग विश्वविद्यालय चित्रकूट में है। स्थापना दो हज़ार एक में इसकी स्थापना की जाती है, तो याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट, अगर आपसे पूछे कि बताइए भारतीय भाषाओं के रक्षा एवं विकास हेतु हिंदुस्तानी एकेडमी की स्थापना ये प्रयागराज में की जाती है और उन्नीस सौ सत्ताईस में की जाती है। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। उत्तर प्रदेश में जो है सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय कितने हैं? तो उत्तर प्रदेश में जो सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं वो हैं चार। कौन कौन से? बी एच यू ये वाराणसी में है, ए एम यू ये है अलीगढ़ में, बी आर ए यू ये है लखनऊ में और ए वी जो है विश्वविद्यालय ये है प्रयागराज में। याद रखेंगे। दो विशेष केंद्रीय विश्वविद्यालय, एक है रानी लक्ष्मीबाई जो है केंद्रीय विश्वविद्यालय जो कि झांसी में है, स्थापना दो हज़ार चौदह में की जाती है। और जो दूसरा है वो है राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय जो कि रायबरेली में है।
आइए बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट कि केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान, केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान ये जो है सारनाथ में है, वाराणसी में। नेक्स्ट है आरोग्य व कल्याण पत्रिका का प्रकाशन ये गोरखपुर से होता है। नेक्स्ट हिंदी के प्रथम समाचार पत्र कौन था? तो ये था हिंदी का समाचार पत्र जो प्रथम था उद्दंड मार्तंड, और इसके संस्थापक जो थे पंडित जुगल कुंवर किशोर थे, और ये कहाँ के निवासी थे? ये है कानपुर के निवासी थे। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश से निकलने वाला प्रथम हिंदी पत्र कौन था? तो यह था बनारस अखबार। तो उत्तर प्रदेश से जो है निकलने वाला प्रथम हिंदी पत्र जो था वो बनारस अखबार था, और इसके संपादक जो थे वो गोविंद नारायण जो थत्रे थे, इसके जो है संपादक, और इसके संपादक जो है 1845 में होता है। आइए यहाँ पर देखिए नेक्स्ट, अगर आपसे पूछे कि बताइए कि प्रदेश से निकलने वाला उर्दू का पहला अखबार कौन था? तो उर्दू का जो पहला अखबार था वो सरदल अखबार था, और प्रकाशक स्थल था आगरा से इसका प्रकाशक स्थल होता है 1846 से। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए हिंदी की प्रतिष्ठित पत्रिका सन जो है सरस्वती का प्रकाशन जो कहाँ से होता है? तो ये होता है प्रयागराज से। नेक्स्ट है विकलांगों को प्रभ जो है प्राविधिक शिक्षा के उद्देश्य से doctor Ambedkar institute of technology for जो हैंडीकैप ये है कहाँ पर? ये है कानपुर में। स्थापना 1996 से 97 के बीच में स्थापना होती है। आगे यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे कि उत्तर प्रदेश और वन इसके बारे में, उत्तर प्रदेश और वन के बारे में जान लेते हैं। उत्तर प्रदेश और वन के बारे में, ठीक है, उत्तर प्रदेश वन एवं वन्यजीव तथा रिपोर्ट के बारे में जान लेते हैं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में थोड़ा सा। अगर आपसे पूछे, यहाँ पर देखिए, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 जो है जारी की गई। कब ये जो जारी की गई है? उन्नीस सौ सतासी से प्रकाशित की गई है, सोलहवीं रिपोर्ट है ये, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, यह रिपोर्ट संपूर्ण भारत में वनों के प्रकाश विस्तार तथा वन संसाधनों के आकलन पर प्रस्तुत की जाती है, जिसमें विशेष रूप से उत्तर प्रदेश में के संबंध में विशेष तथ्य यहाँ पर दिए गए हैं। आइए जानते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में।
देखिए इंडियन सर्वे फॉरेस्ट रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल जो है रिकॉर्ड डेटा वन क्षेत्र जो है वो है सोलह हज़ार पाँच सौ बयासी वर्ग किलोमीटर है, जो कि संपूर्ण भौगोलिक क्षेत्र का जो है वो है छः दशमलव आठ आठ परसेंट। यहाँ पर देखिए कुल रिकॉर्डेंट वन क्षेत्र में आरक्षित वन जो हैं वो हैं बहत्तर दशमलव सात नौ परसेंट। कुल रिकॉर्डेंट वन क्षेत्र में उपस्थित वन है, संरक्षित वन आपसे पूछे तो यह सोलह, वो सॉरी छः दशमलव नाइन एट परसेंट। कुल रिकॉर्डेंट वन क्षेत्र में जो अवर्गीकृत वन है वो है बीस दशमलव दो तीन परसेंट। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर इंडियन सर्वे फॉरेस्ट रिपोर्ट के अनुसार राज्य में जो वनाच्छादन है वो कितना है, तो वो है छः दशमलव एक पाँच परसेंट। और वहीं बात करें तो चौदह हज़ार आठ सौ पाँच किलोमीटर वर्ग में फैला हुआ है। यहाँ पर देखिए इंडियन सर्वे फॉरेस्ट रिपोर्ट 2017 की तुलना में जो है राज्य के वन क्षेत्र की में जो वृद्धि हुई है वो हुई है जो है एक सौ छब्बीस दशमलव छः पाँच वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश में वृक्षारोपण जो है हुआ है वो हुआ है कितना हुआ है, वो हुआ तीन दशमलव जीरो पाँच परसेंट और ये जो है सात हज़ार तीन सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए राज्य के कुल क्षेत्रफल में झाड़ियाँ कितनी हैं, तो झाड़ियाँ जो हैं दशमलव जीरो चार परसेंट हैं और ये जो है वर्ग क्षेत्र में पाँच सौ सतासी किलोमीटर वर्ग क्षेत्र में फैला हुआ है। यहाँ पर देखिए दोस्तों उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक व सबसे कम वन क्षेत्र वाले जो जिले हैं वो सबसे ज़्यादा है सोनभद्र में और सबसे कम भदोही में है। आइए यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर देखिए अगर आपसे पूछे प्रदेश का सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला तो यह है सोनभद्र, ठीक है, वन क्षेत्रफल वाला जिला। नेक्स्ट है प्रदेश का न्यूनतम वन क्षेत्रफल वाला जिला तो यह संत कबीर नगर, संत कबीर नगर न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जिला है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए सर्वाधिक अति सघन वन क्षेत्रफल वाला जिला तो यह है लखीमपुर खीरी, ठीक है, आठ सौ चार दशमलव नाइन एक वर्ग किलोमीटर। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट अगर आपसे पूछे कि बताइए सर्वाधिक मध्यम सघन व खुले वन क्षेत्रफल वाला जिला तो यह है सोनभद्र। नेक्स्ट है सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले जिलों का क्रम कौन सा है प्रतिशत में, तो ये प्रतिशत में पूछा है तो सबसे कम जो है सर्वाधिक वाले में यह सोनभद्र पहले पे, चंदौली दूसरे पर और पीलीभीत तीसरे पर, उसके बाद मिर्जापुर और चित्रकूट हैं। यहाँ पर देखिए सबसे कम वन क्षेत्रफल वो प्रतिशत में सबसे कम वन प्रतिशत वाले जिले जो हैं क्रम से यह है संत कबीर नगर, संत कबीरदास है सॉरी, और मैनपुरी है, देवरिया है, बदायूं है, मऊ है।
अब आइए देखते हैं, यहाँ पर देखिए आपसे पूछे प्रदेश के सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले जिले, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले जिले, तो यहाँ पर फर्स्ट पे है सोनभद्र, दूसरे पे खीरी, मिर्जापुर, उसके बाद पीलीभीत, चित्रकूट। यहाँ पर नेक्स्ट है प्रदेश के सबसे कम वन क्षेत्रफल वाले जिले कौन है? सबसे कम, तो सबसे कम है संत रविदास जो है नगर, उसके बाद मऊ है, फिर मैनपुरी, फिर इसके बाद जो है शंकरनगर, संतनगर, फिर देवरिया। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर अगर आपसे पूछे कि बताइए सामान्यतः प्रदेश में पाए जाने वाले वनों का प्रकार कौन सा है? उत्तर प्रदेश में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं। आइए नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि बताइए उत्तर प्रदेश में वृक्षारोपण में बढ़ोतरी करने हो तो ऑपरेशन ग्रीन योजना का प्रारंभ कब हुआ? तो ऑपरेशन ग्रीन योजना है जो है वो 1 जुलाई सन 2001 से होती है। नेक्स्ट है देश में सर्वप्रथम वन्य जीव परीक्षण संगठन की स्थापना कब की गई? तो 1956 से की गई उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट देखिए उत्तर प्रदेश के एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान जो है दुधवा नेशनल पार्क की स्थापना कब होती है? तो ये दुधवा नेशनल पार्क जो है ये उत्तर प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है जिसकी स्थापना 1977 में होती है, ठीक, याद रखें, ठीक है। और 1987 से टाइगर रिजर्व के रूप में होती है, तो याद रखेंगे, ठीक है। और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो लखीमपुर में स्थित है। अब आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट की। यहाँ पर पूछा गया है कि प्रदेश का सबसे पुराना वन्यजीव अभ्यारण्य, तो ये भी याद रखेंगे कि उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना जो वन्यजीव अभ्यारण्य है वह चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि चंदौली में है। कहाँ पर? चंदौली में है। और स्थापना जो होती है वो उन्नीस सौ सत्तावन में इस जो है वन्यजीव विहार की स्थापना होती है। नेक्स्ट देखिए सबसे बड़ा वन्यजीव विहार कौन है? सबसे बड़ा, सबसे छोटा तो हो गया है चंद्रप्रभा, ठीक है, और सबसे बड़ा पूछे तो यह है हस्तिनापुर वन्यजीव विहार, ठीक है, तो याद रखें। यहाँ पर देखिए आपसे पूछे सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य, सबसे छोटा, यहाँ पर सबसे बड़ा और वहाँ पर सबसे पुराना और यहाँ पर सबसे छोटा, तो सबसे छोटा है जो है वह महावीर स्वामी वन्यजीव विहार, जो कि ललितपुर में है और पाँच दशमलव चार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। अब आइए दोस्तों अब बात करते हैं प्रमुख वन्यजीव विहार की, ऐसे डिस्कस कर लेते हैं। अगर यहाँ पर देखिए किसानपुर वन्यजीव विहार यह है लखीमपुर खीरी में, और जो है कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य यह है बहराइच में, कैमूर वन्यजीव विहार यह है मिर्जापुर और सोनभद्र में, कछुआ वन्यजीव विहार, बिहार कछुआ जो वन्यजीव विहार है वह है वाराणसी में। नेक्स्ट सोहागी बरवा वन्यजीव विहार यह है महाराजगंज में।
अब आइए नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, और आपसे पूछा गया है कि बताइए राज्य का सबसे पुराना पक्षी विहार कौन सा है? तो राज्य का सबसे पुराना पक्षी विहार है नवाबगंज पक्षी विहार, और ये जो है उन्नी उन्नाव में है और स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना होती है। यहाँ पर देखिए सबसे बड़ा पक्षी विहार पूछे तो ये लखी जो है लाख बहोसी पक्षी विहार है, सबसे बड़ा पक्षी विहार है और ये कन्नौज में स्थित है, लाख बहोसी पक्षी विहार, ठीक है। ये 80 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए सबसे छोटा पक्षी विहार पूछे तो पटना पक्षी विहार है, कहाँ पर? एटा जिले में, ठीक है। एक किलोमीटर वर्ग किलोमीटर फैला है, एक वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए अगर आपसे पूछे कि बताइए प्रदेश के प्रमुख पक्षी विहार, यहाँ पर देखिए प्रदेश के प्रमुख पक्षी विहार कौन कौन से हैं? तो यह है बखीरा पक्षी विहार, यह है बस्ती में। नेक्स्ट है सुरहाताल पक्षी विहार, यह है बलिया में। पार्वती अर्गा वन्यजीव विहार कहाँ पे है? ये गोंडा में है। सैंडी पक्षी विहार यह है हरदोई में। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए प्रदेश उत्तर प्रदेश सरकार के अंतर्गत शामिल वन्य जीव संरक्षण केंद्र जो हैं वो हैं बारह वन्यजीव विहार हैं और तेरह जो हैं वो पक्षी विहार हैं। तो बारह जो हैं वह वन्य जीव विहार हैं उत्तर प्रदेश में और तेरह जो हैं वो पक्षी विहार हैं। आइए बात करते हैं यहाँ पर देखिए अगर आपसे पूछें कि बताइए कि जो वृक्ष बंधु पुरस्कार है ये वृक्षारोपण को बढ़ावा देने के लिए उद्देश्य से दिया जाता है और 2007 और 8 से दिया जाता है। यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश में कछुआ प्रजनन केंद्र कहाँ पर है? तो ये कछुआ जो प्रजनन केंद्र है उत्तर प्रदेश में वो है सारनाथ, ठीक है, सारनाथ, सारनाथ में है, याद रखेंगे। और सारनाथ जो है वो वाराणसी में है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है प्रदेश में सार्वजनिक संस्थानों पर वृक्षारोपण के लिए हरित पट्टी योजना कब चलाई गई है? तो हरित पट्टी योजना जो है वो दो हज़ार दो हज़ार बारह तेरह से चलाई गई है। आइए नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों, और आपसे पूछा गया है, बस दो मिनट की और रुक जाइए, पाँच मिनट। यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की जो नदी हैं, झीलें हैं और सिंचाई के साधन हैं, उन पर एक बार डिस्कस कर लेते हैं। जो भी इम्पोर्टेंट है उस पर ध्यान देंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है उत्तर प्रदेश की की अधिकांश नदियों का प्रवाह जो होता है वो उत्तर पश्चिमी से दक्षिण पश्चिम की ओर होता है। यहाँ पर नेक्स्ट है, गंगा नदी उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक प्रवेश कहाँ करती है? तो ये करती है बिजनौर। गंगा नदी उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम पूछा है कहाँ से प्रवेश करती है, तो उत्तर प्रदेश में जो बिजनौर है वहाँ से गंगा नदी प्रवेश करती है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक गंगा तट वाला जिला कौन है? तो बदायूं है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय जलमार्ग एक के रूप में जो गंगा नदी प्रयागराज से हल्दिया, तो राष्ट्रीय जलमार्ग एक के रूप में है, कौन है? गंगा नदी है और प्रयागराज से हल्दिया है। अब आइए दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है कि केंद्र द्वारा गंगा को राष्ट्रीय नदी का दर्जा कब दिया गया है? तो गंगा को जो राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया है 2008 और 9 में दिया गया है। नेक्स्ट है, प्रदेश में यमुना नदी का प्रवेश जो है वो है सहारनपुर से होता है। राज्य की सर्वाधिक प्रदूषित नदी आपसे पूछे तो यमुना नदी है। नेक्स्ट है, रामगंगा नदी का प्रवेश जो है कहाँ से होता है, किस प्रदेश से? तो बिजनौर से होता है, ठीक है, कालागढ़ से। जौनपुर, सुल्तानपुर, लखनऊ स्थित है, ये किस नदी के किनारे? ये थे गोमती नदी के किनारे। नेक्स्ट है, गोमती नदी का उद्गम स्थल कहाँ से होता है? तो ये फुलहर झील जो कि पीलीभीत है वहाँ से इसका उद्गम स्थल है। नेक्स्ट है, शालिग्राम व जो नारायणी नदी के नाम से किसे जाना जाता है? तो शालिग्रामी व नारायणी नदी के नाम से गंडक नदी को जाना जाता है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि बताइए दोस्तों कि नदियों, यहाँ पर देखिए नदियों के किनारे बसे जो है प्रदेश व प्रमुख नगर, इनके बारे में जान लेते हैं, इंपॉर्टेंट है, किसी न सीट में जरूर पूछेगा। यहाँ पर देखिए गंगा, गंगा नदी के किनारे कौन-कौन से जो हैं जिले और शहर बसे हुए हैं। देखिए गोमेश्वर, गढ़मुक्तेश्वर, कानपुर, उन्नाव, प्रयागराज, वाराणसी, गाजीपुर, शेरपुर, बलिया, इतने जो हैं ये गंगा नदी के तट पर बसे हुए हैं। यमुना नदी के तट पर देखिए कौन बसा हुआ है, बागपत बसा हुआ है, मथुरा बसा हुआ है, वृंदावन बसा हुआ है, आगरा, इटावा और कौशाम्बी, ये नगर जो है बसे हुए हैं। आपसे पूछे राप्ती नदी के, राप्ती नदी के तट पर जो गोरखपुर बसा हुआ है और गंगा, रामगंगा नदी पर मुरादाबाद बसा हुआ है और सोन नदी पर सोनभद्र बसा हुआ है। आपसे पूछे चित्रकूट किस नदी के किनारे है? मंदाकिनी पर। प्रतापगढ़ सई नदी किनारे बसा हुआ है और गाजियाबाद हिंडन नदी के किनारे पर बसा हुआ है। तो याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में सिंचाई के प्रमुख साधन कौन-कौन से हैं, तो सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में सिंचाई होती है वो नलकूप के द्वारा होती है इकहत्तर दशमलव दो परसेंट। उसके बाद जो है नहरों द्वारा होती है वो अट्ठारह दशमलव दो परसेंट, फिर तालाब, झील और कुएं द्वारा होती है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है प्रदेश की सबसे पुरानी नहर आपसे पूछे तो यह है पूर्वी यमुना नहर, ठीक है, स्थापना 1830 से होती है। और प्रदेश में तालाब व पोखरों से सिंचाई जो होती है वो किस क्षेत्र में होती है? तालाब और पोखरों से, तो ये होती है बुंदेलखंड क्षेत्र में। प्रदेश में सर्वाधिक लंबाई में नहर कौन सी है, कहाँ पर? तो यह है रायबरेली। प्रदेश में सर्वाधिक लंबाई में नहरें जो हैं वो रायबरेली में हैं, याद रखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश की नहर जो जल विद्युत उत्पादन का केंद्र है कौन सा है? तो ऊपरी गंगा नहर। ऊपरी गंगा नहर उत्तर प्रदेश में जो, जो है जल विद्युत उत्पादन का केंद्र है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपसे पूछा गया है कि बताइए कि प्रदेश की सबसे बड़ी नहर कौन सी है? उत्तर प्रदेश की जो सबसे बड़ी नहर है वो है शारदा नहर, ठीक है। रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है यह है झांसी में बेतवा नदी के तट पर बसा हुआ है, ठीक है, बनाया गया है। यहाँ पर देखिए हथनी कुंड बैराज, हथनी कुंड बैराज ये यमुना नदी पर है, ठीक है। पांच राज्यों की संयुक्त जो परियोजना है, कौन-कौन से राज्य इसमें आते हैं हथनी कुंड बैराज में? ये आता है वाराणसी, वो सॉरी हरियाणा आता है, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और राजस्थान, याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है कि बाण सागर बांध और एवं नहर परियोजना ये किस नदी पर है? ये सोन नदी पर है, ठीक है, सोन नदी पर है, ठीक है। और इसमें तीन राज्य आते हैं, आता है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और झारखंड। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा गया है नेक्स्ट देखिए गोकुल बैराज परियोजना। गोकुल जो बैराज परियोजना है ये यमुना नदी पर है और इसमें जो राज्य जो है इसमें आगरा और मथुरा की पेयजल समस्या का निदान होता है, मतलब इससे होता है, ठीक है, यमुना नदी से। यहाँ पर देखिए लवकुश बैराज परियोजना, तो लवकुश जो बैराज परियोजना है ये गंगा नदी पर है, तो याद रखें गंगा नदी पर है। और इससे जो है कानपुर नगर को जो है जो है पेयजल उपलब्ध होता है, तो पीने का जल जो होता है वो कानपुर नगर को इससे मिलता है। आगरा बैराज जो है वो आगरा बैराज जो है ये यमुना नदी के तट पर है और इससे आगरा शहर को जो है जल उपलब्ध होता है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर आपसे पूछे कि गंगा जल परियोजना, गंगा जल परियोजना तो ये दिल्ली नोएडा बाईपास के समीप है और इसमें जो है नोएडा गाजियाबाद को लाभ इस जो है जल गंगा जल परियोजना से होता है।
आइए दोस्तों अब बात करते हैं प्रमुख झीलें, ठीक है, प्रमुख झीलें, ताल, कुंड, ठीक है, इनके बारे में बात करते हैं। देखिए रामगढ़ ताल, प्रमुख झीलें हो या ताल हो या कुंड हो, उनके बारे में कहाँ पर हैं, तो देखिए यहाँ पर रामगढ़ ताल यह है गोरखपुर में, बखिरा झील यह संत कबीर नगर में, फुलहर झील पीलीभीत में है, करेला झील यह लखनऊ में है, औंधी ताल झील वाराणसी में है और औंधी ताल जो है लौंधी ताल यह है सुल्तानपुर में। यहाँ पे देखिए सिरसी जलाशय, और या पूछे आपसे सिरसी जलाशय पूछे या पूछे जेगो जिरगो जिरगो जलाशय, यह है मिर्जापुर में। मोती झील पूछे या गौर झील पूछे तो यह है रामपुर में, याद रखेंगे। आइए यहाँ पर देखिए दोस्तों, नेक्स्ट है, अगर आपसे पूछे कि बताइए बरुआ सागर या लक्ष्मी ताल, बरुआ सागर या लक्ष्मी ताल कहाँ पर है? ये झांसी में है। शुक्र ताल कहाँ पे है? मुजफ्फरनगर में है। अलवारा झील कहाँ पे है? यह है कौशाम्बी में। और दरवन झील कहाँ पे है? ये अयोध्या में। मदन सागर झील ये महोबा में। और आपसे पूछे दहर झील कहाँ पे है? हरदोई में है। नौह झील कहाँ पर है? ये मथुरा में है। शेखा झील यह है अलीगढ़ में, अलीगढ़ में शेखा झील है, याद रखेंगे। और आपसे पूछे कि बताइए, यहाँ पर पूछा गया है कि मेजा जलाशय बांध कहाँ पर स्थित है? तो ये है बेलन नदी पर। यहाँ पर देखिए आपसे पूछे अर्जुन बांध नगर कहाँ पर है? तो नहर, सॉरी अर्जुन बांध नहर है, तो ये अर्जुन नदी पर बसा हुआ है और ये है हमीरपुर में। यहाँ पर नेक्स्ट है धसान नहर, तो धसान नहर है बेतवा नदी पर और ये झांसी और हमीरपुर में है। यहाँ पर देखिए राजघाट बांध व पूछे आपसे नहर परियोजना, तो ये है बेतवा नदी पर, ठीक है, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश पर ये स्थित है। नेक्स्ट है गोविंद बल्लभ संत सागर बांध, यह है रिहंद नदी और ये है सोनभद्र में, तो सोनभद्र में स्थित है, सोनभद्र इसके किनारे स्थित है, रिहंद नदी के किनारे, तो याद रखेंगे। तो दोस्तों ये था आज का हमारा स्टेटिक जीके जो कि उत्तर प्रदेश से संबंधित था। तो उत्तर प्रदेश का संपूर्ण जो है जीएस दोस्तों याद रखेंगे। और आपको जो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने सभी दोस्तों तक शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी, आपको पसंद आई या नहीं आई, इसका फीडबैक ज़रूर दें। और इस वीडियो से संबंधित जो भी सुझाव हो इस कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए सभी दोस्तों को जय हिंद, जय भारत।